मानव का हृदय, ह्यूमन हार्ट हमने कंप्लीट कर लिया था। हार्ट क्या होता है, कैसा ऑर्गन होता है, किसके हार्ट में कितने चैम्बर होते हैं, हमारे हार्ट में चार चैम्बर होते हैं, किस चैम्बर में प्योर ब्लड रहता है, किसमें इम्प्योर रहता है, ब्लड वेसल्स क्या होती हैं, आर्टरीज क्या होती हैं, वेन्स क्या होती हैं, कौन सी आर्टरी में इम्प्योर ब्लड रहता है, कौन से में प्योर रहता है, ब्लड प्रेशर क्या होता है, 120 का मतलब क्या होता है, 80 का मतलब क्या होता है। उसके बाद हमने ये भी पढ़ लिया था बच्चा कि जो आपका कार्डियक अरेस्ट कैसे आता है, हार्ट में वॉल्व कितने होते हैं, ये सारी चीजें एक्स वाई जेड। फिर एक मैंने वीडियो भी डलवा दिया आपके बैच में, अगर आपको वो पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हैं, अगर आप आरएस या फिर पीसीएस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो पढ़ सकते हैं, एसएससी रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। अब आइए अपना अगला, मैंने कहा था सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर ह्यूमन हार्ट पढ़ने के बाद हम human blood स्टार्ट करेंगे। human blood जिसे हम क्या कहते हैं, आप कहेंगे बच्चा human blood मानव रक्त, मानव का रक्त, मानव का खून। अच्छा इसे रक्त बोलिए, इसे हिंदी में रुधिर बोलिए, या आम भाषा में जैसे हम खून बोलते हैं तो आप खून भी बोल सकते हैं। human blood, देखो मैंने बोर्ड पे क्या लिखा, human blood. अब खून तो सब में है ना, गाय भैंस घोड़ा बकरी जानवर सब में खून है। अब हमें सबका खून नहीं पढ़ना है, हमारे सिलेबस में हमारा ब्लड है, तो मैंने इसलिए बोर्ड पे लिखा है human blood, मानव का रक्त। अब हम इस ब्लड को, human blood को दो पार्ट में पढ़ने वाले हैं। एक human blood होता क्या है, उसके अंदर कौन-कौन सी सेल्स होती हैं, rbc क्या होती हैं, wbc, platelets etcetera etcetera. फिर दूसरे पार्ट में हम स्टार्ट करेंगे ब्लड ग्रुप, कितने टाइप के ब्लड ग्रुप होते हैं, कौन किसको ब्लड दे सकता है, कौन किससे ब्लड ले सकता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारी चीजें पढ़ने वाले हैं। कम से कम हमें लगेंगी छह से सात क्लास इस चैप्टर को करने में, human blood को। लेकिन जब आप इसे पढ़ोगे तो ये एक ऐसा चैप्टर है जो हर एग्जाम में क्वेश्चन देता ही देता है। हर एग्जाम में, वनडे एग्जाम में human blood से क्वेश्चन आते ही आते हैं। कैसे आते हैं सब मैं बता दूंगी, जैसा मैंने ह्यूमन हार्ट में बताया था ठीक वैसे ही, है ना। अब बात करते हैं बच्चा human blood के बारे में। सबसे पहले human blood के बारे में स्टडी करना, जैसे मैंने पढ़ाया था कि ह्यूमन हार्ट के बारे में स्टडी करना क्या कहलाता है, ठीक वैसे ही अगर आप human blood के बारे में डिटेल में स्टडी करते हो तो वो बायोलॉजी का कौन सा ब्रांच बनता है, तो उस ब्रांच को कहा जाता है haematology. To study about human blood, मानव के रक्त या मानव के खून के बारे में स्टडी करना हेमेटोलॉजी कहलाता है। तो आप हिंदी में भी लिख सकते हो कि ब्लड के बारे में स्टडी करना हेमेटोलॉजी कहलाता है। और वो स्पेशलिस्ट, वो डॉक्टर जो ब्लड में स्पेशलिस्ट होते हैं, अगर आपके, भगवान ना करे ऐसा कभी हो, आपके ब्लड में कोई इन्फेक्शन हो गया है, खून खराब हो गया है, तो आप जिन डॉक्टर के जाओगे उनको हेमेटोलॉजिस्ट कहते हैं हम। तो ब्लड के बारे में डिटेल में पढ़ना हेमेटोलॉजी, मतलब वो ब्रांच जिसके अंदर हम ब्लड के बारे में पढ़ते हैं उसे हेमेटोलॉजी कहते हैं।
अगली बात जो आती है, ब्लड क्या होता है? हम मानते हैं ब्लड को एक कनेक्टिव टिश्यू। हमारा जो ब्लड है उसको कनेक्टिव टिश्यू कहा जाता है। हिंदी में कहा जाता है बच्चा संयोजी उत्तक। आप जानते हैं टिश्यूज क्या होता है? मैं बहुत बार पढ़ा चुकी हूं ये बात। मैं पढ़ा चुकी हूं कि जब बहुत सारी सेल्स आपस में जुड़कर एक ग्रुप बनाती हैं तो उस ग्रुप ऑफ सेल्स को, बहुत सारी कोशिकाओं के समूह को उत्तक या हम टिश्यू कहते हैं। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, ब्लड को आप टिश्यू कैसे बोल रहे हैं? बच्चा हमारे ब्लड में भी बहुत सारे टाइप की सेल्स होती हैं, जैसे rbc हैं, जैसे wbc हैं, जैसे प्लेटलेट्स हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आपने कभी ना कभी सुना होगा। तो ये rbc, wbc, platelets, ये सब क्या होती हैं? ये होती हैं ब्लड सेल्स, ये होती हैं रक्त कोशिकाएं। और जब बहुत सारी ब्लड सेल्स होती हैं तो सेल्स के ग्रुप को ही हम क्या कहते हैं? टिश्यू कहते हैं। जैसे मैं आपको एक फोटो दिखाती हूं, यहां पर ये हमारा ब्लड है, यहां पर ये रहा ऑप, अच्छा वो फोटो लगा नहीं है क्या अभी? ये रहा, देखो ये मैंने आपको बताया था ना, हमारा खून पैक रहता है, किसके अंदर पैक रहता है? ब्लड वेसल्स के अंदर, रक्त वाहिकाओं के अंदर। तो ऐसे एक ब्लड वेसल फटी तो उससे खून निकला। तो खून में क्या क्या निकलेगा? देखो ये भी सेल्स हैं, यहाँ पे दिखा रखा है wbc, ये आपकी rbc दिखा रखी है, ये प्लेटलेट्स दिखा रखी हैं। तो बहुत सारी सेल्स का ग्रुप है आपका ब्लड। और जब बहुत सारी सेल्स का ग्रुप होता है उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम टिश्यू, उसी को हम उत्तक कहते हैं। तो ब्लड टिश्यू है, लेकिन कैसा टिश्यू है? कनेक्टिव टिश्यू है। कनेक्टिव टिश्यू का मतलब क्या होता है? संयोजी उत्तक का मतलब क्या होता है? हमारे बॉडी में कुछ ऐसे टिश्यूज होते हैं जो किसी ना किसी चीज को कनेक्ट करने का काम करते हैं, और ऐसे टिश्यूज को हम कनेक्टिव टिश्यू या संयोजी उत्तक कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, समझने की कोशिश करना, मेरे लीवर को, मान लो आपका लीवर यहां पे है, मेरे लीवर को कुछ चीज मेरे ब्रेन के पास पहुंचानी है, मान लो ग्लूकोज पहुंचाना है, तो लीवर यहां से उठ के मेरे ब्रेन के पास थोड़ी जाएगा, या मेरे ब्रेन को लीवर के पास कुछ पहुंचाना है तो मेरा ब्रेन थोड़ी निकल के यहां आएगा। तो ये दोनों आपस में कनेक्ट किसके थ्रू होंगे? ब्लड के थ्रू होंगे। तो जब भी मेरे लीवर को कोई चीज मेरे ब्रेन के पास पहुंचानी होगी तो वो किसके थ्रू पहुंचाएगा? वो ब्लड में डाल देगा, खून में डाल देगा। और खून तो मैं आपको बता चुकी हूं 24 घंटे सातों दिन आपकी ब्लड वेसल्स में दौड़ता रहता है। आपको यहां कट लगेगा तो खून निकलेगा, यहां चोट लगेगी तो खून निकलेगा, यहां चोट लगेगी तो खून निकलेगा। ये खून आपके बॉडी के अंदर सारा दिन इस तरीके से सर्कुलेट हो रहा है, घूम रहा है, जो हम बहुत अच्छे से पढ़ भी चुके हैं। तो बच्चा मैं ये बताना चाह रही हूं कि आपस में ऑर्गन्स को कनेक्ट करने का काम करता है ब्लड, कि जब भी किसी एक ऑर्गन को अपनी, अपना कोई मैसेज ट्रांसफर करना है, अपनी कोई चीज ट्रांसफर करनी है किसी दूसरे ऑर्गन के पास, किसी अन्य अंग के पास, तो वो किसके थ्रू, तो वो ब्लड के अंदर डाल देगा। तो ब्लड क्या करता है, उन ऑर्गन्स को आपस में कनेक्ट करने का काम करता है। तो ऐसे टिश्यूज को हम कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं।
जो हमारे बॉडी में ऑर्गन्स को आपस में कनेक्ट करने का काम करते हैं उसको कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। अब ब्लड कैसा कनेक्टिव टिश्यू है? तो ब्लड कौन सी स्टेट में होता है? लिक्विड स्टेट में होता है, इसलिए आपको बुक्स में लिखा हुआ मिलेगा कि रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। Blood is a liquid connective tissue. बता दो कि ब्लड कैसा टिश्यू होता है? एक लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है, एक तरल संयोजी ऊतक है। क्यों है वो मैं इसका आंसर कर चुकी हूं। अगली बात जो आती है वो ये आती है कि ब्लड को हम मानते हैं एक mesodermal, mesodermal organ. Blood is a mesodermal organ. Hindi में लिखोगे यह एक मीजोडर्मल अंग है, यह एक मीजोडर्मल अंग है। अब मीजोडर्मल अंग का मतलब क्या होता है, इस लाइन को समझने की कोशिश करो। देखो बच्चों, होता क्या है, जब आप माँ के पेट में होते हैं, माँ के गर्भाशय में होते हैं आप, उस समय क्या होता है, आप में ऑर्गन्स बनना जब शुरू होते हैं तो सीधे ही ऑर्गन नहीं बनते हैं, इस तरीके से तीन लेयर बनती हैं। पहले इनको बोलते हैं, लेयर को बोलते हैं जर्म लेयर। ये जो लेयर बनती है ना, इनको बोलते हैं जर्म लेयर। और इन्हीं लेयर से, इन्हीं परतों से आगे चलकर आपके सारे ऑर्गन्स बनते हैं। तो सबसे पहले क्या बनता है, जब आप माँ के पेट में थे तो आप में ये जो आपके इतने सारे ऑर्गन्स बने हैं ना, लीवर हो गया, पेनक्रियास हो गया, आपकी आंख हो गई, आपका कान हो गया, नाक हो गया, आपका ब्रेन हो गया, आपका हार्ट हो गया, ब्लड हो गया, ये सब इन तीन लेयर से बनते हैं। जो सबसे बाहर लेयर होती है इसको बोलते हैं एक्टोडर्म लेयर। इसे क्या बोलते हैं हम? एक्टोडर्म। सेम नाम हिंदी में है एक्टोडर्म। और ये सब बीच में होती है, सेंटर में होती है, इसे कहते हैं मीजोडर्म लेयर। हिंदी में सेम नाम है मीजोडर्म। और जो सबसे अंदर होती है उसको कहा जाता है एंडोडर्म लेयर। और इन्हीं तीन लेयर से आगे चलकर आपके टिश्यूज और ऑर्गन्स बनना शुरू हो जाते हैं। तो मैंने क्या कहा कि जब आप माँ के गर्भाशय में हैं तो उस समय जब आप में ऑर्गन्स बनना शुरू हुए थे तो ऑर्गन्स नहीं, पहले तीन लेयर बनती हैं, पहले तीन परत बनती हैं। सबसे बाहर वाली परत है आउटर, उसको एक्टोडर्म कहते हैं। और जो सेंटर में है, जो मिडल में है, बीच में है, उसे मीजोडर्म लेयर कहते हैं। और जो सबसे इनर होती है, अंदर वाली होती है, उसे एंडोडर्म लेयर कहते हैं। राइट। अब प्यारे बच्चों, होता क्या है, ऐसे ऑर्गन्स जो एक्टोडर्म लेयर से बनते हैं उन्हें एक्टोडर्मल ऑर्गन कहते हैं, उन्हें एक्टोडर्मल अंग कहते हैं। और ऐसे ऑर्गन जो मीजोडर्म लेयर से बनते हैं उनको मीजोडर्मल ऑर्गन कहते हैं। और जो एंडोडर्म से बनते हैं उनको एंडोडर्मल ऑर्गन कहते हैं। तो हमने क्या लिखा कि blood is a mesodermal organ. इसका मतलब है ब्लड कहां से ओरिजिनेट हुआ है।
कौन सी लेयर से? मीजोडर्म लेयर से इसकी उत्पत्ति हुई है। हमारा जो खून है, और साथ में आप लिख सकते हो इसी के आगे, जो हमारे हार्ट के अंदर मसल्स होती हैं, जो हार्ट को बनाती हैं, जिन्हें हम कार्डियक मसल्स कहते हैं या हृदय की मांसपेशियां कहते हैं। तो ब्लड हो गया और कार्डियक मसल्स होगी, ये हमारे कौन सी लेयर से बनती हैं? ये मीजोडर्म लेयर से बनते हैं, इसलिए हम कहते हैं heart is a mesodermal organ. आपका हृदय एक मीजोडर्मल अंग है। ठीक ऐसे ही अगर मैं बात करूं बच्चा, ब्लड भी कैसा ऑर्गन है? ये भी एक मीजोडर्मल ऑर्गन है, ये भी एक मीजोडर्मल अंग है। इसका मतलब इन दोनों की उत्पत्ति किस लेयर से हुई है? मीजोडर्म लेयर से हुई है। आपकी थोड़ी सी इंफॉर्मेशन बढ़ाने के लिए बता दूं, आपके जो स्किन है ना, ये जो आपकी त्वचा है, ये इस लेयर से बनती है। कौन सी लेयर से? आपकी एक्टोडर्म, सबसे बाहर वाली लेयर से स्किन बनता है। एंडोडर्म से जैसे थाइमस ग्लैंड हो गया, थायराइड ग्लैंड हो गया, लीवर हो गया, लंग्स हो गया, फेफड़ा, ये सब यहां से बनते हैं। ओ अच्छा, एंडो है ना, सॉरी सॉरी सॉरी, ये लिख दिया गलत, मुझे लगा ये वाला बाहर बनाए, एक सेकेंड। एक्टोडर्म से क्या बनता है? स्किन बनता है, त्वचा बनता है, ये सबसे बाहर वाली है। और जो एंडोडर्म लेयर होता है उससे क्या बनता है, तब आप बताएंगे बच्चा, एंडोडर्म लेयर से जैसे आपके लंग्स हो गए, जिन्हें आप फेफड़े कहते हैं हिंदी में, जैसे आपका थाइमस ग्लैंड हो गया, आगे पढ़ाऊंगी आपको थाइमस ग्रंथि जिसे बोलेंगे, जैसे आपका थायराइड ग्लैंड हो गया, आपके किडनी हो गए, थायराइड ग्रंथि हो गई, जैसे आपके किडनी जिसे आप गुर्दे कहते हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सब किससे बनते हैं? ये सब एंडोडर्म लेयर से बनते हैं। तो शायद आपको ये बात समझ में आ गई है। क्या बात समझ में आ गई है बताओ, कि आपसे पूछ ली ब्लड का ओरिजिनेश, ओरिजिनेट कहां से हुआ है, खून किस लेयर से बना है, तो आप क्या बताएंगे? खून मीजोडर्मल ऑर्गन है, इसका मतलब ये मीजोडर्म लेयर से बना हुआ है। पॉइंट क्लियर हो गया मेरा, आगे चलूं। ब्लड कैसा टिश्यू है? Blood is a liquid connective tissue. Blood कैसा ऑर्गन मानेंगे? हालांकि ये ऑर्गन होता नहीं है, ये टिश्यू होता है, लेकिन हम इस केस में कि कौन से लेयर से उसकी ओरिजिनेशन हुआ है, कहां से इसकी उत्पत्ति हुई है, तो हम क्या बताएंगे? ये मीजोडर्म लेयर से बना है। यस आशीष, बिल्कुल सही कहा आपने। चलो अगले पॉइंट पे चलते हैं। जब हमारे खून की बात करते हैं तो खून कितना होना चाहिए, कैसा होना चाहिए। जब खून की क्वांटिटी की बात करते हैं तो एक अडल्ट मेल में, अडल्ट मेल का मतलब है जिसकी उम्र मिनिमम 18 साल है, तो लड़कों के अंदर जो ब्लड है वो होना चाहिए ऑन एन एवरेज 5 से 6 लीटर या साढ़े पांच से साढ़े छह लीटर कर लो।
साढ़े पांच से साढ़े छह लीटर। और अगर एक अडल्ट फीमेल है, अगर एक महिला है, तो लड़कियों में लड़कों के कंपैरिजन में आधे से एक लीटर खून कम हो सकता है। लड़कियों में चार से पांच लीटर, या आप लिख सकते हो साढ़े चार से साढ़े पांच लीटर, ये लड़कियों के ब्लड का क्वांटिटी होता है। अब आप कहोगे कि मैम लड़कियों में कम क्यों होता है? देखो, लड़कों के कंपैरिजन में लड़कियों में कम खून या कम हीमोग्लोबिन होता है। इसलिए आपने अक्सर ये देखा होगा कि जब कहीं पर भी ब्लड डोनेशन का कैंप लगा हुआ होता है, वहां पे लड़के ज्यादा ब्लड डोनेट करते हैं, किसके मुकाबले में? लड़कियों के मुकाबले में, है ना। क्यों? क्योंकि बच्चा लड़कियों में ऑलरेडी थोड़ा सा आधे से एक लीटर खून कम होता है लड़कों के मुकाबले में। क्यों होता है? क्योंकि लड़कियों में हर महीने मेंस्ट्रुअल फ्लो होता है, हर महीने में मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है, मासिक धर्म चक्र चलता है, जिसके अंदर लड़कियों का बहुत सारा खून है वो उनके बॉडी से बाहर चला जाता है। इसलिए लड़कियों में आधे से एक लीटर ब्लड कम रहता है, ये बात याद रखिएगा। और ऐसा कहा जाता है टोटल बॉडी वेट का जो ब्लड है वो सेवन परसेंट होना चाहिए, seven percent of total body weight. ऐसा एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि अगर आपके शरीर का वजन सौ किलो है तो सात परसेंट उस सौ किलो का आपका क्या होना चाहिए, ब्लड होना चाहिए। तो अगर आपसे पूछ ले कि ब्लड की मात्रा कुल वजन की कितनी परसेंट होती है, तो कुल वजन की सात परसेंट मात्रा खून की मानी जाती है। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट में चलते हैं। ये तो हो गया ब्लड कितना होना चाहिए। अब आता है हमारे ब्लड का पीएच वैल्यू कितना होना चाहिए। मतलब ब्लड के अंदर जब आप पीएच स्केल डालोगे तो उस पे पीएच वैल्यू कितनी आएगी, तो हमारे ब्लड का पीएच वैल्यू आता है अप्रोक्स सेवन पॉइंट फोर फाइव, आप सेवन पॉइंट फोर लिख लो। और इस नेचर को कहा जाता है एल्कलाइन नेचर। इसका मतलब हमारा खून है वो क्षारीय प्रकृति का होता है। और एल्कलाइन का मतलब यहां पर क्या है, आप खून लो, खून को आप एक कटोरी पानी में डालो और पानी के अंदर खून अच्छे से मिक्स हो जाता है, आप सब जानते हैं। तो मैं क्या बताना चाह रही हूं, ऐसा कोई भी लिक्विड जिसका पीएच वैल्यू सात से ऊपर हो और फोर्टीन से नीचे हो और जो पानी के अंदर अच्छे से सोल्यूबल हो जाए, उसको बोलते हैं एल्कलाइन नेचर, उसे कहते हैं क्षारीय प्रकृति। तो हमारे ब्लड का पीएच वैल्यू कितना है, आप कहेंगे सेवन पॉइंट फोर होता है। अगर हमारे ब्लड का टेम्परेचर पूछ ले कि कितना टेम्परेचर होता है, हमारे खून का तापमान कितना होता है, तो वो होता है अप्रोक्स थर्टी एट डिग्री सेल्सियस। ये टेम्परेचर है आपके ब्लड का। होना इतना चाहिए ब्लड।
<clears throat> लड़कों में इतना होता है, लड़कियों में इतना होता है। ब्लड का नेचर क्या है, इसकी प्रकृति क्या है, तो ये बेसिक नेचर का है। आप जानते हैं जब पीएच वैल्यू 7 से ऊपर और 14 से नीचे आती है उसे हम बेसिक या क्षारीय कहते हैं। और एल्कलाइन शब्द क्यों यूज किया है, क्योंकि एक तो वो बेसिक नेचर का है और वो पानी में सोल्यूबल है, खून पानी के अंदर घुल जाता है, इसलिए हम इसे एल्कलाइन नेचर का मानते हैं, राइट। हाँ, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट क्या, जब ब्लड की बात करते हैं कि ब्लड का फॉर्मेशन कहाँ होता है, कहाँ बनता है खून। मैम ये जो 5 से 6 लीटर आया है ये कहाँ से बनकर आया है, इसका फॉर्मेशन होता कहाँ है, कहाँ से बनके आया है आपका ये खून, खून का निर्माण कहाँ से होता है। जब ब्लड के फॉर्मेशन की बात करते हैं तो ब्लड बनता है बोन मैरो में। कहाँ पे बनता है बच्चा खून? बोन मैरो में बनता है। और बोन मैरो को क्या कहते हैं हिंदी में? अस्थि मज्जा कहते हैं। बोन मैरोज के अंदर आपका खून बनता है। अब ये बोन मैरो क्या होती है, ध्यान से सुनो। एक लंबी सी हड्डी है इस तरीके से, हड्डियां अंदर से खोखली होती हैं, कभी अगर आपने देखा हो तो। एक लंबा सा हड्डी है इस तरीके से, हड्डियां होती हैं हमारे शरीर में 206 हड्डी होती है, ठीक है। तो 206 हड्डियों में क्या होती हैं, जो लंबी लंबी हड्डियां होती हैं उनके अंदर खाली जगह पड़ी हुई होती है, एक खोखला पार्ट पड़ा हुआ होता है, और उसी खोखले पार्ट को, इस हिस्से को कहते हैं हम बोन मैरो। इसे क्या कहते हैं? अस्थि मज्जा कहते हैं। अब बच्चा ये बोन मैरो पूरी की पूरी 206 हड्डियों में नहीं होता है। अब एक बात बताओ, इस उंगली में 3 हड्डी है, इतनी छोटी छोटी हड्डी है, तो इनमें बोन मैरो कहाँ से होगा? बोन मैरो होता है हमेशा लंबी हड्डियों में, जैसे इस हड्डी में बोन मैरो है, इसमें बोन मैरो है, इसमें बोन मैरो है, आपकी रीढ़ की हड्डियों में बोन मैरो है, आपकी थाई जांग की हड्डियों में, पांव की हड्डियों में, इनमें बोन मैरो है। अब तुम कहो इस उंगली की हड्डी में खून बन रहा है, तो ये तो थोड़ी ऐसी बात है ना, ऊटपटांग सी बात है। बोन मैरो होता है हमेशा लंबी लंबी हड्डियों के बीच में जो खोखला पार्ट पड़ा है उसे बोन मैरो या अस्थि मज्जा कहा जाता है, और यहीं पे बनता है आपका ब्लड। अब इसका मतलब क्या है, खून के अंदर जितनी भी सारी चीजें होंगी, चाहे वो rbc हो, चाहे वो wbc हो, चाहे वो प्लेटलेट्स हो, चाहे वो प्लाज्मा हो, सब कुछ कहाँ बनता है? इसी बोन मैरो के अंदर बनता है, इसी अस्थि मज्जा के अंदर बनता है, राइट। rbc कहाँ बनी? यहीं पर। अब आप कहोगे मैम हड्डियों से बनकर खून बाहर कैसे आता है, तो इस बात को सुन लीजिएगा। हड्डियां जो होती हैं वो पोरस होती हैं, ऐसे हड्डियों में छेद होते हैं छोटे-छोटे, और उन्हीं छेद से फिर खून निकल के बाहर की तरफ आ जाता है। तो बोन मैरो के अंदर खून बनता है।
अब एक क्वेश्चन आता है बीपीएससी में, अक्सर ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। जब एक बच्चा माँ के एम्ब्रियो में है, मतलब एम्ब्रियो है बच्चा, मतलब कहने का मतलब माँ के वोम्ब में है, जब वो भ्रूण है बच्चा, तो बच्चा भ्रूण या चाइल्ड पूछ ले आपसे कि एक छोटे बच्चा या जो कोई एम्ब्रियो है उसके अंदर खून कहाँ बनता है। देखो छोटा सा बच्चा आपने देखा होगा, इतना छोटा सा बच्चा होता है जिसका जन्म होता है, और बच्चे की हड्डियां बहुत पतली होती हैं, बहुत कमजोर होती हैं। फिर वो धीरे धीरे जब बड़ा होता है बच्चा, तब जाकर उसकी हड्डियां लंबी होती हैं। अब बच्चे के पांव इतने छोटे छोटे होते हैं, अब उसमें कहाँ से हड्डियां ढंग से होंगी। तो बच्चा जब छोटा होता है या जब बच्चा माँ के पेट में है, जिसको हम एम्ब्रियो कहते हैं, भ्रूण कहते हैं, तो उस कंडीशन में उस बच्चे में ब्लड कहाँ बनता है? तब आप कहना कि जब बच्चे के अंदर प्रॉपर तरीके से हड्डियां बनी नहीं हैं, प्रॉपर तरीके से बोन मैरो बना नहीं है, उस समय उस बच्चे के अंदर जो ब्लड है वो उसके लीवर में बनता है, वो उसके यकृत में बनता है। कहाँ पे बनता है? उसके लीवर में बनता है। तो क्वेश्चन कैसे आएगा? In embryonic condition blood formation take place in which organ. जब कोई छोटा बच्चा है या छोटा कोई एम्ब्रियो है, भ्रूण है जो माँ के पेट में है, उस समय उस बच्चे के अंदर खून कहाँ बनता है? जब उसमें बोन मैरो ढंग से नहीं बनी है तब उसमें खून बनता है उसके लीवर में। कहां पर? उसके लीवर में, उसके यकृत में बनता है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको साइड में या आप नोट बनाकर या कैसे भी आप लिख सकते हैं, राइट। लेकिन जैसे जैसे वो बच्चा बड़ा होगा धीरे धीरे तो उसमें हड्डियां बड़ी होती जाएंगी, फिर हड्डियों के बीच में खोखला पार्ट बनता जाएगा और उसी खोखले पार्ट में उसका खून बनता जाएगा। जैसे अभी मैं हमारी बात करूं तो हम लोगों में खून कहाँ बन रहा है? हम लोगों में खून हमारे बोन मैरो में, हमारी अस्थि मज्जा में बन रहा है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट बात आती है, वो आती है कि हमारे खून का कलर कैसा होता है। तो हमारा खून कलर में कैसा दिखता है? लाल दिखता है। सबका खून रेड है, ऐसा कोई भाई बंधु नहीं है जिसका खून काला है, पीला है, गुलाबी है, कैसा पिंक है, है ना, ऐसा तो नहीं है ना। सबका खून लाल होता है। हम किसी के खून को देख के ये नहीं बता सकते हैं कि ये इसका खून है, ये इसका खून है, ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है। हम सब, भगवान ने हमें जब बनाया था तो हमें एक बना के भेजा था। फिर धरती के ऊपर आने के बाद हम सब लोगों में ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, ये सिख है, ये ईसाई है, मानटू साव, ओके बच्चा क्या कह रहे हैं। तो हमारा खून लाल कलर का होता है। और मैंने कहा जब जब हमारे बॉडी में कोई भी कलर होता है तो कलर के पीछे रिस्पॉन्सिबल कौन होते हैं? पिगमेंट्स होते हैं। तो हमारे खून का जो लाल कलर है वो भी कौन देते हैं? पिगमेंट्स, वर्णक देते हैं। और हमारे खून के अंदर एक पिगमेंट होता है जिसे आप हीमोग्लोबिन के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं हम? हीमोग्लोबिन के नाम से। तो हमारे खून के अंदर रेड कलर वाला पिगमेंट होता है जिसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं। इसी हीमोग्लोबिन के कारण आपका खून किस कलर का होता है? आपका खून लाल कलर का होता है, नीले रंग का होता है। और ये सबके खून में होता है, इसीलिए सबका खून लाल दिखेगा, किसी का भी खून का कोई और कोई भी कलर नहीं दिखेगा।
राइट। तो हमारे खून का लाल रंग हीमोग्लोबिन के कारण होता है। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आना चाहिए था, हीमोग्लोबिन में ऐसा क्या होता है जो लाल कलर दे देता है खून को? हीमोग्लोबिन में ऐसा क्या होता है जो लाल कलर दे देता है? तो बच्चा हीमोग्लोबिन में जो हिम होता है ना, ये होती है एक आयरन कंपाउंड। आपने सुना होगा हमारे खून में आयरन होता है, लोहा होता है। ये जो हिम है ना, ये क्या होता है बच्चा? ये एक आयरन कंपाउंड है, ये एक लोहे से बना हुआ यौगिक है। ये इसके अंदर, हमारे खून के अंदर आयरन होता है। अब आयरन का मतलब ये नहीं है कि लोहा है बच्चा, आयरन मिनरल की फॉर्म में है, तो लोहे से बना हुआ यौगिक है। और लोहा आप जानते हैं, आपने देखा होगा कि आयरन को जब ऑक्सीजन मिलती है, पानी मिलता है तो जंग लग जाता है, जंग लगने के बाद लोहा लाल कलर का हो जाता है, है ना। ठीक ऐसे ही हमारे खून के अंदर जो हीमोग्लोबिन है, उस हीमोग्लोबिन में जो हिम है वो एक आयरन कंपाउंड होता है। और आयरन की दो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, एक फेरस एक फेरिक। लेकिन हमारे खून में जो आयरन होता है वो एफ ई प्लस टू की फॉर्म में होता है और इसे कहा जाता है फेरस। तो अगर आपसे पूछ लिया डिटेल में क्वेश्चन, ये तो सब जानते हैं हमारे खून में आयरन होता है, हमारे खरी-, हमारे खून में लोहा खनिज तत्व होता है, लेकिन पूछ ले आयरन कौन सी फॉर्म का होता है, तो आप कहेंगे वो एफ ई प्लस टू, वो फेरस की फॉर्म में होता है। और ये जो हमारे खून में हीमोग्लोबिन में ग्लोबिन होता है, ये ग्लोबिन एक प्रोटीन होती है। ग्लोबिन क्या है? प्रोटीन है। तो अगर आपसे कभी एग्जाम में क्वेश्चन बन गया कि हमारे खून में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, तो आप क्या कहेंगे? हमारे खून में ग्लोबिन प्रोटीन पाई जाती है। तो हमारे खून को लाल कलर देने वाला पिगमेंट कौन सा है? हीमोग्लोबिन। अब हीमोग्लोबिन दो चीजों से मिलकर बना हुआ है। हिम का मतलब होता है आयरन कंपाउंड, लोहे से बना यौगिक, और ग्लोबिन का मतलब क्या होता है? प्रोटीन। ये प्रोटीन है, ठीक है। अब हिम जो है मतलब आयरन है, उसकी अलग-अलग ऑक्सीकरण स्टेट होती है जो आप केमिस्ट्री में पढ़ेंगे। और बच्चा जब बात करते हैं हमारे खून में कौन सा है, तो वो प्लस टू की फॉर्म में होता है, जिसे हम फेरस कहते हैं। तो ये आयरन इसकी वजह से या हिम की वजह से या हीमोग्लोबिन की वजह से हमारा खून किस कलर का दिखता है? लाल कलर का दिखता है। बात समझ में आ गई? हमारे खून को लाल कलर कौन दे रहा है? यही हीमोग्लोबिन दे रहा है। अब इस हीमोग्लोबिन का अमाउंट कितना होता है? शायद आपने कभी अगर जीवन में ब्लड डोनेट किया है, वैसे करना चाहिए, अगर किया है तो आप में हीमोग्लोबिन की क्वांटिटी चेक करते हैं कि क्या आप ब्लड डोनेट करने के लायक हैं, कहीं आप में तो खून की कमी नहीं है कि आपका हमने खून निकाला है थोड़ी देर के बाद आपको ज्यादा चढ़ाना पड़ रहा है, ऐसा तो नहीं है ना। तो बच्चा हीमोग्लोबिन की क्वांटिटी अगर एक लड़के हैं आप तो लड़कों में होता है ये 15 यूनिट। अब 2 यूनिट प्लस माइनस हो सकती है, 15 है ना।
यूनिट, ये दो मिनट, दो यूनिट कम ज्यादा हो सकती हैं। और लड़कियों में जो होती हैं इसकी जब बात करते हैं यूनिट की तो वो आनी चाहिए थर्टीन प्लस माइनस दो यूनिट। कहने का मतलब है कि ये ग्राम, ये प्लस माइनस ग्राम है, पंद्रह से सत्रह ग्राम है, ठीक है। और क-, कितने में पर hundred M L, M L blood, कहने का मतलब है हंड्रेड मिलीलीटर ब्लड में आपका कितना, आप कहेंगे दस से पंद्रह ग्राम यूनिट किसकी आनी चाहिए, हीमोग्लोबिन की आनी चाहिए। लड़कों में पंद्रह से सत्रह हो सकती है, पंद्रह से चौदह भी हो सकती है, पंद्रह भी हो सकती है, सोलह भी हो सकती है। लड़कियों में तेरह हो सकती है, फोर्टीन हो सकती है, फिफ्टीन हो सकती है, है ना, लेकिन सिक्सटीन सेवनटीन नहीं हो सकती है लड़कियों में। अगर किसी लड़की का हेमोग्लोबिन का यूनिट आ रहा है नौ दस, तो उसमें हेमोग्लोबिन की कमी है, उसमें खून की कमी है। अगर किसी लड़के का भी आ रहा है दस ग्यारह, तो उसमें खून की कमी है। तो लड़कों में हल्का सा क्या होता है बच्चा, हेमोग्लोबिन ज्यादा होता है, इस यूनिट में हम लिखते हैं। तो अगर आपके अंदर सिक्सटीन यूनिट आ रही हैं, सेवनटीन यूनिट आ रही हैं, तो आप एक यूनिट खून डोनेट कर सकते हो। अब एक यूनिट का मतलब होता है on an average three hundred to three fifty M L blood, तीन सौ से साढ़े तीन सौ एम एल ब्लड को बोलते हैं हम एक यूनिट ब्लड। जैसे आपने कभी सुना होगा फलाना इंसान ने कहा अरे आज तो ब्लड डोनेशन का कैंप लगा था और मैं एक यूनिट ब्लड डोनेट करके आया हूं। तो इसका मतलब उन भाई साहब ने कितना खून दिया होगा, तीन सौ से साढ़े तीन सौ मिलीलीटर खून उसने दिया होगा यूनिट में। अब आप कहोगे मैम जब खून दे देते हैं तो फिर आप लोगों में वापस बन जाता है, आप लोगों में फिर से बन जाता है। आप खाना खाओगे, आप अनार सेब खाओगे, इन सब से आपका खून वापस बन जाता है। आप जूसेस पियोगे, आप ग्लूकोज लोगे सही मात्रा में, आप शुगर्स खाओगे तो आप में वापस आपका खून जितना आपने डोनेट किया था उतना वापस बन जाता है। और खून देना एक अच्छी आदत होती है, लेकिन मैं आपको बताऊंगी कब देना चाहिए खून, कैसे देना चाहिए, वो ब्लड ग्रुप वाले चैप्टर में पढ़ाएंगे, अभी रुको थोड़ा, ठीक है, समझ में आ गया। तो लड़कों में हेमोग्लोबिन, हेमोग्लोबिन को ना ऐसे लिखते हैं एच बी, या कभी-कभी ना एच कैपिटल और बी स्मॉल, ऐसे हेमोग्लोबिन लिखते हैं। तो एच बी का मतलब क्या होता है, हेमोग्लोबिन। तो लड़कों में इतना यूनिट होना चाहिए, लड़कियों में इतना। हेमोग्लोबिन क्या करता है, हमारे खून को, देखो खून कुछ भी नहीं है, blood is nothing without haemoglobin. Haemoglobin है तो खून है, ये मान लो आप। खून का मतलब ही हेमोग्लोबिन है। ये खून का जो मेन काम होता है ना, वो यही हेमोग्लोबिन करता है। अभी पढ़ाएंगे आपको क्या मेन काम होता है, ठीक है। मैम आप इंस्टाग्राम पे किस नाम से हो? इंस्टाग्राम पे आप मुझे सर्च करते हो, का, कर सकते हो काजल सिहाग नाम से, काजल सिहाग, के J L S I H A G, इस नाम से मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, इसी नाम से फेसबुक है। अपने डाउट वाउट आप इंस्टाग्राम पे छोड़ सकते हो, मैं आपके रिप्लाई करूंगी वीकेंड पे, क्योंकि वीकडेज में मेरे पास टाइम नहीं होता है, दिन में बहुत सारी क्लासेस होती हैं। तो आप मेरा इंस्टाग्राम आईडी नोट कर सकते हो, के ए जे ए एल और S I H A जी, ठीक है। आप इस नाम से मुझे सर्च कर सकते हो, शायद नीचे अंडरस्कोर लगा हुआ है, वैसे काजल सिहाग से सर्च करोगे तो शायद मेरा ही आएगा और किसी का नहीं आएगा, क्योंकि इस नाम से कोई होगा ही नहीं। एक बना हुआ फेक आईडी बना हुआ किसी ने बना रखा है, इस पे सर्च करके अपना डाउट आप पोस्ट कर सकते हो। किसी भी एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है आपसे नहीं बना है, कोई डाउट है आपसे नहीं बन पा रहा है, आप मुझे कर सकते हो। क्योंकि क्लास में सारे डाउट नहीं ले पाते हैं ना, तो वो वीक डेज पे आप, वीकेंड पे आपके मैं रिप्लाई करा करूंगी। चलो, तो ये हो गया हमारा खून कैसा, लाल कलर का, किसकी वजह से, हेमोग्लोबिन की वजह से। अब अच्छा दो पॉइंट डाल के लिखना, आपने कभी कॉकरोच को मारा है क्या? अगर नहीं मारा है तो मारना भी मत, है ना, जीव की हत्या करना तो पाप, पाप है ना, ठीक है। अरे भाई बिल्कुल लाइव क्लास है, कौन है ये रंजित? अब आप क्या बोल रहे हैं, अब आपका वो रिप्लाई नहीं करूंगी तो क्या ये लाइव क्लास नहीं होगी क्या? कैसी बात कर रहे हैं, ठीक है। देखो कॉकरोच जो होता है उसका खून होता है सफेद कलर का। कॉकरोच इसे हम हिंदी में कहते हैं तिल चट्टा। क्या कहते हैं हम? तिल चट्टा कहते हैं। और इसका जो खून होता है ना ये व्हाइट कलर का होता है, सफेद कलर का होता है। अब क्वेश्चन तो बन सकता है कि हमारा खून लाल है तो वो किसकी वजह से है? हेमोग्लोबिन की वजह से। तो कॉकरोच का व्हाइट है तो वो किसकी वजह से है? तो आप कहेंगे कॉकरोच के खून के अंदर जिस तरीके से हमारे ब्लड में क्या होता है, हीमोग्लोबिन होता है, उसके खून में होता है हीमोलिम्फ। उसके ब्लड में क्या होता है, हीमोलिम्फ होता है, जिसकी वजह से उसका खून व्हाइट होता है, सफेद होता है, है ना। तो याद रखेंगे बच्चा कि कॉकरोच का ब्लड कैसा होता है, व्हाइट कलर का, और किस पिगमेंट की प्रेजेंस से, हीमोलिम्फ पिगमेंट की वजह से। ठीक ऐसे ही आपने अगर कभी ऑक्टोपस देखा हो, ऑक्टोपस जिसे भूतिया मछली कहते हैं, इस ऑक्टोपस का भी खून जो होता है वो नीले रंग का होता है, वो ब्लू कलर का होता है, नीला खून होता है। तो आपसे क्वेश्चन तो कहीं से भी बन सकता है ना, वनडे एग्जाम में क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, कोई ऐसा नहीं है क्राइटेरिया कि यहीं से ही आए। अच्छा लगना चाहिए, बस कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए, कहीं से भी आ जाएगा। तो जो ऑक्टोपस होता है उसका खून नीला होता है, तो उसका खून नीला होने के पीछे रीजन ये है कि ऑक्टोपस के ब्लड में होता है हीमोसाइनिन, हीमोसाइनिन पिगमेंट, और इस जो हीमोसाइनिन है इसकी वजह से, इसकी वजह से ऑक्टोपस का जो ब्लड है वो नीले रंग का होता है। और इसी साइनिन में यहाँ पे कोबाल्ट मेटल होता है। जैसे हमारे खून में कौन सा मेटल होता है बच्चा? हमारे खून में आयरन होता है, तो आयरन ने रेड दिया। और इनके खून में क्या होता है आप बताएंगे, हीमोलिम्फिक पिगमेंट है, लिम्फिक प्रोटीन है बच्चा, ठीक है। ठीक वैसे ही जैसे हमारे खून में आयरन है तो ऑक्टोपस के खून में क्या है, ऑक्टोपस के खून में कोबाल्ट धातु पाई जाती है या हीमोसाइनिन पिगमेंट पाया जाता है, जिसकी वजह से उसका खून नीला बनता है, ब्लू बनता है, राइट। तो ब्लड क्या होता है मैंने बता दिया है, कितना होना चाहिए बता दिया है, खून का कलर कैसा होता है वो भी मैंने बता दिया है। अब बात करते हैं जो मैं आपको पढ़ा चुकी हूं, आप जानते भी हैं ये बात, हमारी बॉडी में ब्लड दो टाइप का होता है। हमारे बॉडी में खून दो टाइप का होता है, जो मैं आपको पहले भी पढ़ा चुकी हूं कि एक होता है हमारे बॉडी में खून जिसके अंदर ऑक्सीजन क्या होता है, ज्यादा, और जो अदर गैसेस होती हैं for example carbon dioxide and all, वो कम होती हैं। उस ब्लड को हम क्या कहते हैं? उसे हम प्योर ब्लड कहते हैं, उसे हम शुद्ध रुधिर कहते हैं। वो प्योर है। प्योर किसकी प्रेजेंस से हुआ है? वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस से प्योर हुआ है। और ये कौन सी ब्लड वेसल्स में रहता है? ये घूमता रहता है हमारे बॉडी में आर्टरीज में, ये धमनियों में घूमता रहता है। पढ़ा था ना हमने, याद है ना? याद है ना ये बात कि हमारे बॉडी में दो टाइप का खून होता है, प्योर एंड इम्प्योर। प्योर का मतलब क्या है? जिसके अंदर ऑक्सीजन ज्यादा है, CO2 या अदर गैसेस कम है। दूसरा आप बताएंगे बच्चा, पिंक खून किसी का नहीं होता है, ये कौन सी लड़की आई है जो पिंक है? रवि कह रहे हैं पिंक खून किसी का नहीं होता है। दूसरी तरफ होता है हमारे बॉडी में ऐसा खून जिसके अंदर CO2 ज्यादा होता है और ऑक्सीजन कम होता है, उस खून को कहते हैं हम इम्प्योर ब्लड। उसे क्या कहते हैं हम? इम्प्योर ब्लड कहते हैं, उसे अशुद्ध रुधिर कहते हैं, इम्प्योर है वो। और ये किस में रहता है? ये घूमता रहता है हमारी वेन्स में, हमारी सिराओं में। किसके अंदर? वेन्स, जो ब्लड वेसल्स होती हैं, जो हमारी वेन्स होती हैं, उनके अंदर घूमता रहता है। तो ये दो टाइप का खून होता है आपके बॉडी में, एक प्योर एंड एक इम्प्योर। प्योर का मतलब क्या है और इम्प्योर का मतलब क्या है, ये बात मैंने आपको बता दी है, ठीक है। तो ब्लड कहाँ बन, कहाँ बनता है, कितना होना चाहिए, किस कलर का होता है, दो टाइप का होता है हमारे बॉडी में, प्योर ये वाला है, इम्प्योर ये वाला है। प्योर इन ब्लड वेसल्स में रहता है। आप जानते हैं हमारा circulatory system closed circulatory system होता है, बंद परिसंचरण तंत्र होता है। तो हमारा खून हमेशा नसों में दौड़ता है, हमारा खून हमेशा ब्लड वेसल्स के अंदर ट्रांसफर होता रहता है, दौड़ता रहता है, ठीक है। और बच्चा ब्लड वेसल्स में प्योर रहेगा वो आर्टरीज है, इम्प्योर रहेगा उसे वेन्स कहते हैं। अब चलते हैं ब्लड में होता क्या-क्या है। अभी तक तो हमने सिर्फ ये पढ़ा कि खून हो बनता कहाँ है, कितना होता है। अब ब्लड के अंदर होता क्या क्या है, कंपोनेंट्स क्या हैं। तो ये आपकी एक ब्लड वेसल है, अगर ये कटेगी तो आपका खून निकलेगा, खून में ये सब चीजें निकलेंगे, दिख रही है ना ये सारी, ये सब आपके खून के अंदर है। तो अगर कभी भी आपको चोट लगती है, आपकी ब्लड वेसल्स फट जाती है कहीं से भी, तो आपकी ब्लड वेसल्स के फटने से क्या होता है, खून निकलता है। और खून में क्या-क्या होता है, कंपोनेंट्स ऑफ ब्लड, खून के घटक क्या-क्या होगा आपके खून के अंदर। तो खून में दो टाइप की चीजें होती हैं। खून में क्या होती हैं, दो टाइप की चीजें होती हैं। कौन-कौन सी? एक होता है ब्लड के अंदर ब्लड का लिक्विड पार्ट। हमारे खून के अंदर एक होता है ब्लड का लिक्विड पार्ट, जिसे कहते हैं हम तरल भाग, जिसकी वजह से आपका खून जो है वो लिक्विड है। आप जानते हैं खून को अगर निकालोगे तो बाहर फर्श पे डालोगे तो फर्श पे फैल जाएगा, क्योंकि वो कौन सी स्टेट में है, कौन सी अवस्था में है, क्योंकि वो बच्चा लिक्विड स्टेट में है।
और दूसरी तरफ आता है ब्लड का सॉलिड पार्ट, ब्लड का सॉलिड पार्ट जिसे कहेंगे ठोस भाग। और ब्लड का जो सॉलिड पार्ट है ना बच्चा, उसी को नाम देते हैं हम ब्लड सेल्स, रक्त कोशिकाएं या खून वाली कोशिकाएं या रक्त कोशिकाएं। तो हमारे ब्लड में दो टाइप का चीज हो गया बच्चा, एक ब्लड का लिक्विड पार्ट, एक ब्लड का सॉलिड पार्ट। लिक्विड पार्ट जो लिक्विडिटी देता है आपके ब्लड को, और ब्लड का जो सॉलिड वाला पार्ट होता है उसे हम ब्लड सेल्स का नाम देते हैं। और मेरी क्लास बफरिंग होने लग गई है, एक मिनट रुकिएगा, शायद बाहर बारिश स्टार्ट हो गई है, बारिश में इनसे ही।
Hello and good evening everyone. Good evening, welcome to Futurekul. आप सभी का फ्यूचर कुल के एप्लीकेशन पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आ जाइए फिर जल्दी से लाइव, फिर हम आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। फटाक से लाइव आ जाइए एक से दो मिनट में। मैं अपने टाइमिंग पे हूँ, आप अपने टाइमिंग पे आ नहीं रहे हैं। स्टूडेंट्स आना लाइव स्टार्ट हो चुके हैं। पंकज, शाल, राहुल कुमार राठौड़, उसके बाद है मीनाक्षी, अमन भैया, अमन भैया, उसके बाद एक राहुल राठौड़ भी हैं, अमनदीप भी हैं, उपांक्षा हैं। चलिए भाई गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। हाँ जी अमनदीप करवाया था तो बताइए उसमें कुछ रह गया तो वो बताइए। डाउट है आपका ह्यूमन हार्ट से रिलेटेड, बिल्कुल पूछ सकते हैं। ओके चलिए फिर मैं अच्छी हूँ राहुल, आप बताइए। आइए फिर अपनी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। हम लास्ट क्लास में HUMAN BLOOD स्टार्ट कर चुके थे। HUMAN BLOOD यानी कि मानव का रक्त। मैंने कहा ये चैप्टर थोड़ा बड़ा है, लेकिन इस चैप्टर पहले हम ज़्यादा वेटेज वाले चैप्टर कर रहे हैं, इसलिए आपको बड़े छोटे से कोई मतलब नहीं है। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके जो चैप्टर्स में जिस तरीके के क्वेश्चन आते हैं वो आपको सॉल्व करने आने चाहिए, है ना, वो सारे बनने चाहिए आपके। तो आप अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लगा रहे होंगे तो पक्का डेफिनेटली आप 99.99% क्वेश्चंस को सॉल्व कर पा रहे होंगे। तो लास्ट क्लास में हमने HUMAN BLOOD स्टार्ट किया था, मानव रक्त यानी कि HUMAN BLOOD क्या होता है, कहाँ बनता है ब्लड, ब्लड कितना होना चाहिए, ब्लड का कलर कैसा होता है, ये सारी बातें हमने जनरल जान ली थी, जहां से कभी कभार क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है, ब्लड का पीएच वैल्यू कितना होना चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। उसके बाद मैंने कहा था कि नेक्स्ट क्लास में आपको मैं पढ़ाऊंगी कि HUMAN BLOOD के कंपोनेंट्स क्या-क्या हैं। कंपोनेंट्स का मतलब है हमारे ब्लड के अंदर क्या-क्या होता है। आपने देखा होगा जब कभी आप बीमार पड़ते हैं तो आपका डॉक्टर ब्लड सैंपल लेता है। कभी आपने सोचा है कि ब्लड का ही सैंपल क्यों लेता है? हाँ, मैं मानती हूँ यूरिन सैंपल भी लेता है, आपका पेशाब का भी सैंपल लेता है। बहुत सारी बीमारियों में, जैसे किडनी से रिलेटेड कोई बीमारी है और या फिर प्रोटीन वगैरह आपके बॉडी में ज्यादा हो गए हैं, उस समय आपका डॉक्टर क्या करता है, यूरिन यानी कि पेशाब का सैंपल लेता है। लेकिन जनरली आपका क्या करता है डॉक्टर, अगर आपको वायरल है, टाइफाइड है, ऐसी कुछ बीमारियां हैं, तब आपको क्या करना है, तब आपको आपसे हमेशा डॉक्टर ब्लड का सैंपल मांगता है। तो ब्लड का सैंपल ही क्यों मांगता है, ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको आने वाली तीन से चार क्लासेस में आपको मिल जाएंगे।
ब्लड में क्या-क्या होता है, क्या फंक्शन होता है खून का। अगर मैं आपके शरीर से आपका सारा का सारा खून निकाल लूं तो आप एक सेकंड के अंदर मर जाओगे। अरे मैम एक सेकंड के अंदर, बिल्कुल एक सेकंड के अंदर मर ज-, मर जाओगे आप। इसीलिए आपने देखा होगा ब्लड हमेशा ब्लड डोनेशन के लिए कैंप लगते हैं कि फलाना इंसान को ब्लड की जरूरत है, आप ब्लड देकर आते हो कि किसी की जान बचानी है तो प्लीज उसको खून दे दीजिए। ऐसी ऐसी आपने चीजें सुनी होंगी। उन सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको पता लग जाएगा। क्वेश्चंस आंसर नहीं करवा सकती बिकॉज ये बेटा थ्योरी बैच है। आइए स्टार्ट करते हैं। HUMAN BLOOD में क्या-क्या होता है। बहुत शांति से पढ़ना है, बिल्कुल घबरा के नहीं पढ़ना है आपको, बहुत अच्छे लेवल पे आपको पढ़ाऊंगी मैं ये सारी चीजें। HUMAN BLOOD का मतलब है मानव रक्त। हमारे ब्लड में खून तो गाय, भैंस, घोड़ा, बकरी, जानवर, कबूतर, चिड़िया सब में होता है ना। हमें किसका पढ़ना है? हमें हमारा ब्लड, ह्यूमंस का ब्लड पढ़ना है। HUMAN BLOOD में दो चीजें होती हैं। एक होता है ब्लड का लिक्विड पार्ट। लिक्विड का मतलब जो हमारे ब्लड को लिक्विडिटी देता है। आप जानते हैं अगर मैं आपका खून निकाल के फर्श पे डालूं तो खून क्या होगा, इस तरीके से बह जाएगा। क्यों? क्योंकि ब्लड लिक्विड है, ब्लड के अंदर लिक्विडिटी है, इसलिए खून बह जाएगा। दूसरा, दूसरी तरफ जो आती है वो आती है ब्लड सेल्स। ब्लड सेल्स, एक तो ब्लड के अंदर हो गया ब्लड का लिक्विड पार्ट और दूसरी तरफ हो गया ब्लड सेल्स, जिसको हम बोलेंगे रक्त कोशिकाएं या रुधिर कोशिकाएं या खून वाली कोशिकाएं। तो हमारे ब्लड के अंदर दो मेजर कंपोनेंट है, एक है ब्लड का लिक्विड पार्ट और ब्लड का जो लिक्विड पार्ट होता है that is known as plasma, उसको हम प्लाज्मा के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं हम? प्लाज्मा के नाम से जानते हैं। और ब्लड के अंदर जो सेल्स होती हैं उनको हम ब्लड सेल्स या ब्लड कार्पसल्स भी कहते हैं। रक्त कोशिकाएं या रक्त कणिकाएं, यहाँ पे रक्त कणिका भी लिखा हुआ आ सकता है, इंग्लिश में आ सकता है आपका क्या, कार्पसल्स। आपने कभी ब्लड का चेकअप करवाया होगा तो रिपोर्ट्स डाउनलोड की होगी तो रिपोर्ट्स में लिखा हुआ होता है RBC, WBC, है ना, ऐसे आता है कि रेड ब्लड सेल्स का काउंट इतना होना चाहिए, रेड ब्लड कार्पसल्स इतनी होनी चाहिए, आप में इतनी है, आप में कम है, ज्यादा है, ऐसा कुछ आपने रिपोर्ट देखी होगी। ठीक है बच्चा। तो अब बात करते हैं कि ब्लड के अंदर जो लिक्विड पार्ट होता है उसको हमने नाम क्या दिया है, उसको हमने प्लाज्मा नाम दिया है। पहले इसके बारे में पढ़ेंगे। अब ब्लड सेल्स कितने टाइप की होती हैं? ब्लड के अंदर मेजर तीन टाइप की सेल्स होती हैं। कौन-कौन सी? नंबर वन पे आती है RBC। आर का मतलब है रेड, रेड और बी का मतलब है ब्लड और सी का मतलब यहाँ पे सेल्स या कार्पसल्स होता है। लाल रक्त कणिकाएं या लाल रक्त कोशिकाएं, RBC, शॉर्ट फॉर्म में हम RBC बोलते हैं। दूसरी आती है WBC, white blood cells. Full form क्या होती है? व्हाइट ब्लड सेल्स, सफेद रक्त कोशिकाएं या सफेद रक्त कणिकाएं। और तीन नंबर पे जो आती हैं वो आती हैं ब्लड प्लेटलेट्स। क्या आती है बच्चा?
ब्लड प्लेटलेट्स। आपने सुना होगा कि किसी इंसान को डेंगू या मलेरिया होता है तो उसमें प्लेटलेट्स का काउंट कम हो जाता है। क्यों होता है, ये सब बातें मैं आगे आपको बताने वाली हूँ। ब्लड प्लेटलेट्स को हिंदी में रक्त बिंबाणु कहते हैं। तो हमारे खून के अंदर आपको एक ब्लड का लिक्विड पार्ट देखने को मिलेगा जिसको हम प्लाज्मा के नाम से जानते हैं, और ये प्लाज्मा होता है 55% में, यानी कि जो 100% ब्लड है, जो 100% ब्लड है, है ना, जो 100% ब्लड है उसमें से 55% आपके ब्लड के अंदर प्लाज्मा होता है, और बाकी के 45% में ब्लड में तीन टाइप की सेल्स होती हैं। कौन सी बच्चा? RBC, WBC, WBC and platelets. कभी कभार छोटे मोटे एग्जाम में, कांस्टेबल वगैरह का एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि ब्लड के अंदर प्लाज्मा कितना परसेंट होता है, तो आपको वहां पे आंसर देना है ब्लड के अंदर 55% प्लाज्मा होता है एंड 45% में ब्लड में तीन टाइप की सेल्स होती है। अब बच्चों मैं आपको बता दूं, इन तीनों टाइप की सेल्स में 99% जो सेल्स हैं वो होती हैं आरबीसी, यानी कि हमारे खून के अंदर इन तीनों में से 99% आरबीसी है, और ये दोनों मिलाकर हमारे 1% के अंदर आती है। ये सिर्फ कितनी आती है? 1% के अंदर आती है। ये कुछ क्वेश्चंस आपके यहाँ पे कवर होते जा रहे हैं। अब आप बोर्ड पे देख के ये समझ रहे होगे कि मैम हमारे खून में चार मेजर पार्ट हैं, हमारे ब्लड के चार मेजर कंपोनेंट हैं। नंबर वन पे प्लाज्मा, नंबर टू पे आरबीसी, नंबर थ्री पे डब्ल्यूबीसी एंड नंबर फोर पे ब्लड प्लेटलेट्स, जिसको हम रक्त कोशिका या रक्त बिंबाणु कहते हैं। जी हाँ, यही आपके खून के अंदर चार मेजर कंपोनेंट्स ये हमारे खून के मुख्य चार घटक माने जाते हैं और यही चारों आपको पढ़ने हैं। क्या होता है प्लाज्मा, प्लाज्मा का क्या काम है, ये खून में क्यों होता है, क्या होती है आरबीसी, क्या होती है डब्ल्यूबीसी, क्या होती है प्लेटलेट्स, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। आपने देखा भी होगा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में आरबीसी कहाँ बनती है, कहाँ मरती है, कितनी आरबीसी होनी चाहिए। आप जब पहाड़ पे चढ़ते हो तो आरबीसी का लेवल बढ़ जाता है, रात को सोते हो तो घट जाती है। ऐसे करके बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं नंबर वन से। एक नंबर पे देंगे कि हमारे ब्लड में जो 55% में है वो क्या है, वो प्लाज्मा है। मैम हमने, आपने ये प्लाज्मा शब्द पता है कब सुना होगा? आपने पक्का सुना होगा कब? जब कोरोना बहुत ज्यादा फैल रहा था और लोग कोरोना से मर रहे थे, तो लोगों ने बचने के लिए आपने एक सेंटेंस सुना होगा, प्लाज्मा थेरेपी, है ना, जिसका प्लाज्मा डोनेशन का फर्स्ट एंड लास्ट बैंक बनाया गया था, शायद लास्ट ही होगा वो, दिल्ली के अंदर। दिल्ली गवर्नमेंट ने, श्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली के अंदर प्लाज्मा डोनेशन का, जैसे ब्लड डोनेशन का बैंक होता है ना, एक ब्लड बैंक होता है जहां ब्लड को रखते हैं, ऐसे ही प्लाज्मा का भी एक बैंक बनाया था जहां पे प्लाज्मा को रखा गया था। और उस समय लोगों को प्लाज्मा की बहुत जरूरत पड़ रही थी। आपने सुना होगा कि फलाना इंसान ने अपना फलाना इंसान को प्लाज्मा देके उसकी जान बचाई। ये सारे क्वेश्चंस मैं आपसे आगे डिस्कस करने वाली हूँ कि ऐसा क्यों, कैसे होता है। ठीक है, तो हमारे ब्लड के अंदर 55% में क्या होता है, यानी कि 55% में हमारे ब्लड के अंदर प्लाज्मा पाया जाता है।
अब अगर मैं आपसे पूछ लूं ब्लड का प्लाज्मा कैसा पार्ट है, तो आप क्या बताओगे? ब्लड का प्लाज्मा लिक्विड पार्ट है, ये तरल पदार्थ है हमारे खून के अंदर। ब्लड प्लाज्मा कैसा दिखता है? पेल येलो कलर का। पेल येलो का मतलब होता है बच्चा हल्का पीला रंग, हल्का पीला रंग का दिखता है ये, हल्का पीला रंग। हमारे ब्लड में से अगर आप प्लाज्मा को अलग कर लोगे तो वो पेल येलो कलर का। अब आपको मैम खून तो लाल दिखता है, भैया मैंने बताया ना खून में 99% आरबीसी, और आरबीसी का मतलब रेड, रेड का मतलब लाल, तो आपका खून लाल है, है ना, क्योंकि आरबीसी के पास हीमोग्लोबिन है और लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था हीमोग्लोबिन की वजह से ही तो हमारा खून लाल होता है, तो इसीलिए आपका खून लाल दिखता है। लेकिन अगर ब्लड में से आपने प्लाज्मा को फिल्टर कर लिया तो प्लाज्मा आपको हल्के पीले रंग का दिखेगा। बात क्लियर है? पेल येलो कलर का जो आपके ब्लड के अंदर लिक्विड पार्ट है जो 55% में है उसको हम प्लाज्मा कहते हैं। अब बात ये आती है कि मैम ये पीला रंग प्लाज्मा को देता कौन है? तो याद कीजिए मैंने आपको एक बार बताया था, अगर नहीं बताया है तो सुन लीजिए। एक पिगमेंट होता है हमारे बॉडी में जिसका नाम होता है बिलीरुबिन। कौन सा पिगमेंट? बिलीरुबिन। बच्चा बिलीरुबिन एक ऐसा पिगमेंट है जो हमारे ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा होता है उसको पीला रंग देता है। देखो जब भी हमारे बॉडी में आप किसी भी कलर की बात करोगे, रंग की बात करोगे, तो उस कलर के पीछे रिस्पॉन्सिबल्स होते हैं कौन? पिगमेंट्स। कौन होते हैं बच्चा? पिगमेंट्स। जैसे आप मेरे से पूछो कि मैम बाल काले क्यों हैं, तो मैं बताऊंगी कि बाल काले इसलिए होते हैं हमारे बालों के अंदर पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। आप कहोगे हमारी स्किन को कलर कौन देता है, मैं कहूंगी कोई पिगमेंट देता है, है ना। ऐसे ही आपकी आंखों का जो कलर होता है उसको भी कौन देता है? पिगमेंट देता है। ऐसे ही हमारे ब्लड के अंदर जो पेल येलो कलर का प्लाज्मा है उसको पीला रंग कौन देता है? बिलीरुबिन नाम का पिगमेंट देता है। अब ये बिलीरुबिन कौन बनाता है? तो ये हमारे लीवर के द्वारा बनता है। लीवर जिसको हम यकृत कहते हैं, यकृत बिलीरुबिन बनाता है, बना के वो खून के अंदर छोड़ देता है और ये बिलीरुबिन हमारे प्लाज्मा को कैसा कलर देगा? पीला रंग देगा। पॉइंट क्लियर हो गया। जब ये बिलीरुबिन एक्सेस हो जाए आपके खून के अंदर, क्या हो जाए बच्चा? एक्सेस। एक्सेस का मतलब क्या होता है? ज्यादा मात्रा में आ जाए, अति हो जाए इसकी, तो एक बहुत ही खतरनाक बीमारी हो जाती है जिसका नाम होता है जॉन्डिस, जिसको आप हिंदी में पीलिया बीमारी के नाम से जानते हैं। सुना होगा ना, पीलिया में आंखें पीली हो जाती हैं, नाखून पीले हो जाते हैं, स्किन त्वचा पीली पड़ने लग जाती है। तो जब आपका लीवर खराब हो जाए और बहुत ज्यादा बिलीरुबिन बना दे और ये बिलीरुबिन आपके खून के अंदर प्लाज्मा के अंदर ज्यादा आ जाए और आपके खून के अंदर बहुत सारा बिलीरुबिन आ गया, इसका मतलब आपके खून के अंदर पीलापन है और यही पीलापन खून से होता हुआ आपके नाखूनों में आएगा, नाखून पीले पड़ जाएंगे, आंख पीली पड़ जाएंगी, आपकी स्किन पीली पड़ने लग जाएगी। फिर आप डॉक्टर के पास जाओगे, डॉक्टर कहेगा अरे आपको तो जॉन्डिस हो गया है, अरे आपको तो पीलिया हो गया।
राइट। तो मैंने कहा अगर ये नॉर्मल क्वांटिटी में है बिलीरुबिन तो बच्चा आपके प्लाज्मा को ये पेल येलो कलर देगा, यानी कि हल्का पीला रंग देगा। लेकिन अगर ये ज्यादा हो जाता है तो एक जॉन्डिस नामक बीमारी, एक पीलिया नामक बीमारी को ये जन्म दे देता है। बात ये आती है कि प्लाज्मा में क्या-क्या होता है। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया कि प्लाज्मा के कंपोनेंट्स क्या-क्या है, अभी तो हम ब्लड के कंपोनेंट्स पढ़ रहे थे, अब बात यह आ जाए कि कंपोनेंट्स ऑफ प्लाज्मा, प्लाज्मा के घटक क्या-क्या होते हैं, प्लाज्मा में क्या-क्या चीज होती है और प्लाज्मा के क्या-क्या काम है। ये तो एग्जाम का मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चा, SSC CGL, CHSL, CPO में अक्सर पूछे जाते हैं। मैंने कहा हमारी प्लाज्मा में आपको क्या-क्या चीज देखने को मिलेगी। सबसे पहले हमारी प्लाज्मा में आपको वाटर, पानी देखने को मिलेगा। पानी कितना परसेंट? सबसे ज्यादा परसेंट 90 से 92% आपकी प्लाज्मा के अंदर आपको पानी ही पानी देखने को मिलेगा, ठीक है बच्चा। और उसके बाद एक परसेंट में क्या मिलेगा? एक परसेंट में आपके प्लाज्मा में मिलेंगे आयंस। आयंस का मतलब समझते हो ना, सोडियम आयन है, मैग्नीशियम, क्लोरीन, ये आयंस है आपके बॉडी में। एक परसेंट में ions plus glucose, ions plus glucose. आप आयंस में लिख लेना साथ साथ में, जैसे आपका मैग्नीशियम हो गया, जैसे सोडियम हो गया, जैसे क्लोरीन हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सारे आयंस और साथ में ग्लूकोज, ये कितने परसेंट में? एक परसेंट में आपके प्लाज्मा के अंदर देखने को मिलता है। अब बात ये आती है कि ये जो ग्लूकोज है इसका काम क्या होता है? ग्लूकोज का काम है हमारे बॉडी में एनर्जी रिलीज करना। क्या रिलीज करना? एनर्जी बनाना, ऊर्जा बनाना। अभी आप पढ़ रहे हो, मैं आपको पढ़ा रही हूं, तो मैं अपना एनर्जी खर्च कर रही हूँ, ऊर्जा खर्च कर रही हूँ। और ये ऊर्जा कहाँ से आ रही है? ये ऊर्जा आ रही है ग्लूकोज की ब्रेकडाउन से, ग्लूकोज की टूटने से ये ऊर्जा निरंतर आपके शरीर के अंदर बनती रहती है। ठीक है बच्चा। नहीं, क्लास कोई बफरिंग नहीं हो रही है बच्चा, यहाँ से बिल्कुल क्लास एकदम ठीक है। तो मैंने कहा प्लाज्मा के अंदर 90 से 92% पानी होता है, एक परसेंट में आयंस, ग्लूकोज वगैरह होते हैं। और साथ में अगर आप बात करो, इसके बाद अगर आप बात करो कि हमारे प्लाज्मा में बाकी के 7-8% में क्या बचा, बाकी के 7-8% में बचते हैं हमारे प्लाज्मा में प्रोटीन। क्या बचते हैं बच्चा? प्रोटीन्स बचते हैं। और यहाँ से ही क्वेश्चन आता है, आप प्रोटीन्स के बारे में बहुत बार पढ़ते होंगे, दाल खाना चाहिए, दाल से प्रोटीन मिलता है, <coughs> दूध पीना चाहिए, दूध से प्रोटीन मिलता है, ऐसी ऐसी आपने बातें सुनी, ठीक है। लेकिन ये प्रोटीन्स अलग होते हैं। कितने परसेंट में? हाँ लिख दीजिए, 7 से 8% में आपके प्लाज्मा में प्रोटीन्स होते हैं। तो ये प्लाज्मा का कंपोनेंट्स हैं, ये प्लाज्मा के अंदर मेजरली पाए जाते हैं।
क्या क्या? तो मैंने कह दिया है पानी सबसे ज्यादा होता है, आयंस ग्लूकोज वगैरह जो आपके होते हैं वो एक परसेंट में या कभी कभी बुक्स में एक से दो परसेंट भी दे रखा है, तो वो वेरी कर जाता है। बाकी के सात आठ परसेंट में अगर नाइन्टी मान रहे हो तो ये आपका एट, एट परसेंट के लमसम बच गया है ना, और अगर नाइन्टी टू मान रहे हो तो ये सात आठ परसेंट, सात के परसेंट के बीच में बच गया है ना। अब ये जो प्रोटीन्स है ना, ये कौन कौन से प्रोटीन्स है, एग्जामिनर यहाँ से क्वेश्चन हमेशा उठाता है। प्लाज्मा के अंदर जो प्रोटीन्स हैं, जरा लिखिएगा कौन कौन से प्रोटीन हैं। एक प्रोटीन है जिसका नाम है ग्लोब्यूलिन प्रोटीन। क्या नाम है? ग्लोब्यूलिन। लिखिएगा, प्लाज्मा के अंदर एक प्रोटीन होता है जिसका नाम होता है ग्लोब्यूलिन प्रोटीन। दूसरा एक प्रोटीन होता है जिसका नाम होता है एल्ब्यूमिन प्रोटीन। एल्ब्यूमिन, ये एग्जाम में देखो कैसे क्वेश्चन आएगा, चार ऑप्शन देगा और चार ऑप्शन में से पूछेगा इनमें से कौन सा एक प्रोटीन है जो हमारे प्लाज्मा के अंदर होता है या नहीं होता है। किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है ना, या तो कहेगा होता है या कहेगा नहीं होता है, है ना। तो जरा बात करते हैं हम कि हमारे प्लाज्मा के अंदर कौन-कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं। जब प्लाज्मा के प्रोटीन्स की बात करते हैं तो प्लाज्मा के अंदर अपना एक तो ग्लोब्यूलिन हो गया और दूसरा कौन सा हो गया आप बताओगे बच्चा, दूसरा हो गया है यहाँ पर आपका एल्ब्यूमिन। चलिए तीसरे नंबर पे जो आओगे वो एक साथ लिखने हैं। तीसरे नंबर पे जो प्रोटीन लिखोगे वो आप एक साथ लिखोगे क्योंकि इनके काम एक साथ होते हैं, एक जैसे काम करते हैं। इसका काम हम मैं यहाँ लिखवाऊंगी, इसका काम मैं यहाँ लिखवाऊंगी, इनके काम यहाँ लिखेंगे। कौन कौन सा लिखिए, थ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन प्लस, प्लस का मतलब दूसरा प्रोटीन इसी के साथ, ठीक है, फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन एंड तीसरा आप लिख सकते हैं फाइब्रिन, फाइब्रिन। हिंदी में सेम नाम है थ्रोम्बिन प्रोटीन, लिख दीजिए थ्रोम्बिन प्रोटीन। और दूसरा फिब्रिनोजन, हिंदी में इसको फिब्रिनोजन लिखा जाता है, ठीक है। और तीन नंबर पे जो आता है वो आता है फाइब्रिन, फाइब्रिन। अब बच्चों मैं टोटल कितने प्रोटीन हो गए? आपने टोटल पांच प्रोटीन के मोटा मोटा नाम याद करना, इनमें से आपको याद करना होगा कि सारे हमारे प्लाज्मा में। अब इन प्रोटीन के जो फंक्शन है ना वो एग्जाम में आते हैं। सबसे पहला ग्लोब्यूलिन प्रोटीन का काम क्या होता है? ग्लोब्यूलिन प्रोटीन हमारे बॉडी में एंटीबॉडीज बनाने का काम करता है। क्या बनाने का काम करता है बताओ? एंटीबॉडीज, प्रतिरक्षी बनाने का काम करता है। और यही एंटीबॉडीज हमारे शरीर को बीमारियों से बचाने का काम करता है। आपने एक सेंटेंस सुना होगा इम्यूनिटी, क्या सुना होगा? इम्यूनिटी, है ना। कोरोना के समय हमने क्या सुना था कि अपना इम्यूनिटी इंक्रीज कर लो, अपना इम्यूनिटी बढ़ा लो अगर आपको बचना है किससे, आपको कोरोना इन्फेक्शन से बचना है तो।
तो मैंने कहा कि हमारे शरीर के अंदर जब भी बाहर से कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस आता है, कोई जीवाणु या कोई विषाणु आता है बीमारी करने के लिए, तो उस बैक्टीरिया और वायरस के खिलाफ लड़ाई करती हैं कौन? एंटीबॉडीज, और उस बैक्टीरिया और उस वाइ, इस वायरस को मार गिराती है। अगर ये एंटीबॉडीज नहीं होंगी तो बाहर से कोई वायरस आएगा, कोई विषाणु आएगा और वो आपके शरीर के अंदर इन्फेक्शन कर देगा, आपको बीमारी कर देगा। तो बीमारियों से बचने के लिए हमारे बॉडी में एंटीबॉडीज होती है और ये एंटीबॉडीज बनाने का काम एक प्रोटीन करता है, that is known as globulin protein. और अगर आपके बॉडी में ये प्रोटीन है, अगर आपके बॉडी में ये एंटीबॉडीज हैं, तो आपको बाहर से आए हुए वायरस किसी भी तरीके का नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे। इसका मतलब आपका इम्यून सिस्टम तगड़ा है, आपके बॉडी में इम्यूनिटी लेवल ज्यादा है, रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता ज्यादा है। इसका मतलब कि ग्लोब्यूलिन प्रोटीन क्या करता है, इम्यूनिटी इंक्रीज करने का काम करता है, रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ावा देता है। इसीलिए बच्चों, जब कोरोना वायरस हुआ था तो उस समय लोगों के अंदर, जिन लोगों के अंदर प्रॉपर तरीके से एंटीबॉडीज थी, तो वो लोग कोरोना वायरस, जैसे मुझे दो बार कोरोना हुआ था, मेरे बॉडी में भयंकर तरीके से एंटीबॉडीज थी, उन्होंने फाइट किया, कोरोना को मार गिराया और कोरोना वायरस डीएक्टिवेट हो गया और मैं बच गई, यानी कि मेरा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग था। लेकिन बुजुर्ग लोगों के अंदर ये एंटीबॉडीज बनना कम हो जाती है, बुजुर्ग लोगों का इम्यूनिटी डाउन हो जाता है और ऐसे लोगों को कोरोना वायरस अपने चपेट में लेकर भगवान के पास पहुंच, है ना। समझ रहे हैं मेरी बात? ठीक है बच्चा। तो इसीलिए लोग कह रहे थे कि हमें प्लाज्मा चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे कोरोना वायरस हुआ, मुझे कोरोना वायरस हुआ तो कोरोना वायरस के खिलाफ मेरे बॉडी में एक स्पेसिफिक टाइप की एंटीबॉडी बन गई और मेरे एंटीबॉडीज ने उस कोरोना वायरस को मार गिराया, मैं ठीक हूँ। अब अगर मैं चाहती हूँ कि मैं किसी की जान बचाना चाहती हूँ, कोई दूसरा इंसान है उसके बॉडी में ये एंटीबॉडीज नहीं बन रही हैं और उसको कोरोना वायरस हो गया, तो अगर मैं मेरा ब्लड ग्रुप उसके ब्लड ग्रुप से मैच कर गया, अगर मेरा प्लाज्मा उसके ब्लड ग्रुप से मैच कर गया, तो मैं अपना प्लाज्मा उस इंसान को दे दूंगी और उस इंसान के बॉडी में भी एंटीबॉडी चली जाएंगी कि मेरे प्लाज्मा में एंटीबॉडीज थी और वही एंटीबॉडीज उस इंसान के बॉडी में डाल दी, तो उस इंसान के बॉडी, उस इंसान के शरीर के अंदर भी एंटीबॉडीज आ गई। इसका मतलब उस इंसान का इम्यूनिटी लेवल हाई हो गया, उसकी एंटीबॉडीज मार गिराएंगे कोरोना वायरस को। इसको बोल रहे थे प्लाज्मा डोनर। को मैं प्लाज्मा डोनर बन गई उसके लिए, मैंने अपना प्लाज्मा देकर उसकी जान बचा। और इसी प्लाज्मा डोनर के लिए एक बैंक बनाया गया था दिल्ली के अंदर, शायद दिल्ली के अंदर ही बना था, उसके बाद किसी स्टेट में नहीं बना था, राइट। तो मैंने कहा कि प्लाज्मा का एक फंक्शन क्या हो गया है, आप बताओगे। प्लाज्मा का एक काम हो गया है इम्यूनिटी बढ़ाना, रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ावा देता है प्लाज्मा।
दूसरा, एल्ब्यूमिन प्रोटीन क्या करता है? ये आयन बैलेंसिंग का काम करता है। आयन बैलेंसिंग, आप जानते हैं हमारे बॉडी के अंदर सोडियम होता है, क्लोरीन होता है, मैग्नीशियम होता है, ये सारे आयंस होते हैं। इनको बैलेंस करना, अगर ये आयन इंबैलेंस हो जाएगा, कोई भी चीज इंबैलेंस हो जाती है तो बीमारी हो जाती है हमारे। हार्मोन्स इंबैलेंस हुए तो बीमारी, आयंस इंबैलेंस हुए तो बीमारी। तो इन आयंस को बैलेंस करने का काम करता है एल्ब्यूमिन, यानी कि इसी प्रोसेस को हम एक नाम देते हैं। और क्या नाम देते हैं? इसी प्रोसेस को हम एक नाम देते हैं बच्चा, जिसको हम नाम देते हैं ऑस्मो रेगुलेशन का। किसका नाम देते हैं हम? ऑस्मो रेगुलेशन का नाम देते हैं। तो अगर आपसे कभी पूछ ले एग्जाम में कि ऑस्मो रेगुलेशन का काम कौन सा प्रोटीन करता है, तो आप क्या बताओगे? आप बताओगे एल्ब्यूमिन प्रोटीन करता है। एल्ब्यूमिन प्रोटीन हमारे बॉडी में आयन बैलेंसिंग का काम करता है, यानी कि आयन बैलेंसिंग की प्रोसेस को क्या कहते हैं हम? ऑस्मो रेगुलेशन कहते हैं। ठीक है, ये भी अच्छा काम हो गया। नेक्स्ट, थ्रोम्बिन, फिब्रिनोजन और फाइब्रिन प्रोटीन क्या करते हैं? ये तीनों प्रोटीन एक ही काम करते हैं और इनका काम होता है ब्लड क्लोटिंग। इनका काम होता है ब्लड क्लोटिंग, और ब्लड क्लोटिंग का मतलब होता है रक्त का थक्का जमाना, रक्त का थक्का। अब मैम ये ब्लड क्लोटिंग क्या होता है? जब कभी भी आपको चोट लगती है तो आपका खून निकलता है, आपको ब्लीडिंग होती है, बिल्कुल होती है। कुछ समय के बाद वो ब्लीडिंग रुक जाती है। क्यों रुक जाती है? क्योंकि जहां पे चोट लगी थी उस हिस्से पे ब्लड का क्लोट बन जाता है, यानी कि खून के बहाव को रोकने के लिए <coughs> जो एक केमिकल प्रोसेस होता है हमारे बॉडी में, उसको हम रक्त का थक्का जमना या उसको हम ब्लड क्लोटिंग कहते हैं। ये आगे आएगा आफ्टर टू क्लास, अच्छे से बताऊंगी ब्लड क्लोटिंग होता कैसे है, केमिकल रिएक्शन पढ़ाऊंगी। तो ये प्लाज्मा के प्रोटीन्स थे सात से आठ परसेंट में, इनका काम बता दिया। प्लाज्मा में सबसे ज्यादा पानी होता है बता दिया, आयंस कौन-कौन से होते हैं और प्लाज्मा के अंदर ग्लूकोज भी होता है, ये सारी चीजें आपको पढ़ा दी। अब अगर आपसे एग्जामिनर पूछ ले कि प्लाज्मा के क्या-क्या फंक्शन हैं, तो एक नंबर पे क्या लिखोगे? प्लाज्मा का काम होता है एंटीबॉडीज बनाना, यानी कि इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करता है। प्लाज्मा का दूसरा काम होता है ओस्मो रेगुलेशन। ओस्मो रेगुलेशन का मतलब है आयनों पर संतुलन बना के रखना। प्लाज्मा का जो मेन काम है वो है उसका ब्लड क्लोटिंग। ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है प्लाज्मा, ब्लड का क्लोट बनाता है, यानी कि ब्लीडिंग को रोकने के लिए जो केमिकल प्रोसेस होता है जिसको हम ब्लड क्लोटिंग बोलते हैं, वो भी प्लाज्मा का। तो ये प्लाज्मा था, प्लाज्मा 55% में होता है, लिक्विड पार्ट होता है प्लाज्मा। प्लाज्मा जा प्लाज्मा का कलर कैसा होता है पढ़ा दिया मैंने, प्लाज्मा में क्या-क्या होता है, प्लाज्मा का फंक्शन क्या-क्या होते हैं, ये सारे मैंने आपको यहाँ क्लास में पढ़ा दिया। और प्लाज्मा किस तरीके से कोरोना वायरस में हेल्प कर रहा था इंसानों की जान बचाने के लिए, प्लाज्मा डोनर की रिक्वायरमेंट क्यों पड़ रही थी। देखो ऐसा ही नहीं आप किसी इंसान का प्लाज्मा डाल दोगे किसी और इंसान में, के लिए ब्लड ग्रुप मैच होना चाहिए। आपको पढ़ाऊंगी ना तीन क्लास के बाद ब्लड ग्रुप क्या होते हैं, कैसे होते हैं।
तो अगर आप, आपका ब्लड ग्रुप सामने वाले के ब्लड ग्रुप से मैच कर रहा है, यानी कि आप दे सकते हो उसको प्लाज्मा, ब्लड, ब्लड के अंदर से तो प्लाज्मा निकलेगा ना। एक मशीन होती है उसमें पहले आपका खून जाता है, क्योंकि खून के अंदर प्लाज्मा है, प्लाज्मा सेपरेट करने की एक मशीन होती है, आप इंटरनेट पे देख सकते हो। खून जाता है ऐसे नलियों से, उस मशीन में फिल्टर होते हैं ब्लड के कंपोनेंट्स, खून आरबीसी सेल्स इधर गई, प्लाज्मा इधर जाता है, इस प्लाज्मा को सेपरेट कर लेते हैं, ये खून वापस आपके बॉडी में ट्रांसफर करते हैं, तो बोलते हैं प्लाज्मा डोनेशन थेरेपी। ठीक है बच्चा, ओके, इतनी बात समझ में आ गई। तो ब्लड का पहला कंपोनेंट यानी कि प्लाज्मा हमारा कंप्लीट हो गया है। अब बात करते हैं ब्लड के अंदर दूसरे नंबर पे क्या आती है, ब्लड सेल्स आती है, रक्त कोशिकाएं आती है। और ब्लड में तीन टाइप की सेल्स हैं, कौन कौन सी? RBC, WBC, platelets. जरा इनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जब ब्लड सेल्स की बात करते हैं तो ब्लड सेल्स होती हैं ब्लड में 45%। कितने टाइप की होती हैं? तीन टाइप की। नंबर वन पे आरबीसी, नंबर टू पे डब्ल्यूबीसी एंड नंबर थ्री पे पीएल। मैं पीएल लिखूंगी, समझाओगे, समझ जाओगे ना। पीएल का मतलब है प्लेटलेट्स, रक्त कोशिकाएं, रक्त बिंबाणु। ठीक है, हिंदी लिखने की जरूरत नहीं, इंग्लिश में ही आ जाता है एग्जाम में। बहुत सारे टर्म्स ऐसे होते हैं हिंदी मीडियम वालों को जो इंग्लिश में ही याद करने पड़ते हैं, because वो इंग्लिश में ही एग्जाम में आ जाते हैं। ठीक है, जब इन तीनों की बात करते हैं, इन तीनों में क्वांटिटी की बात करते हैं। क्वांटिटी की मतलब होता है बच्चा संख्या, है ना, मतलब इन तीनों में सबसे ज्यादा कौन सी? तो आरबीसी हमेशा होती है मिलियंस में। आरबीसी किसमें होती है? मिलियंस में। और प्लेटलेट्स होती है लैक्स में, लाखों में होती है। और डब्ल्यूबीसी होती है बच्चा थाउजेंड्स में। थाउजेंड का मतलब हजारों में। मुझे ये बताओ कि क्वांटिटी के हिसाब से सबसे ज्यादा कौन सी होगी? क्वांटिटी के हिसाब से सबसे ज्यादा मैम आप लिख दो आरबीसी। आरबीसी सबसे ज्यादा होती है। Then हमारे खून में प्लेटलेट्स होती हैं और then हमारे बॉडी में डब्ल्यूबीसी होती है। तो जरा बताओ दो क्वेश्चन क्लियर हुए कि नहीं हुए? अगर आपसे पूछ ले हमारे खून में सबसे ज्यादा ब्लड सेल्स कौन सी? आरबीसी। सबसे कम कौन सी? डब्ल्यूबीसी। ये क्वांटिटी की बात है। अब अगर साइज की बात करोगे, साइज का मतलब होता है आकार। अब भाई जो जितनी बड़ी होंगी उतनी ज्यादा, उतनी कम होंगी, और जितनी कम होंगी वो साइज में बड़ी होंगी। इसका ऑपोजिट कर दो, वाइस वर्सा कर दो। क्या जिसमें जो ज्यादा है वो हमेशा साइज में छोटी होंगी और जो कम है वो साइज में बड़ी होंगी। तो भैया सबसे कम कौन सी है? डब्ल्यूबीसी, और उसके बाद प्लेटलेट्स, उसके बाद आरबीसी। इसका मतलब ma'am RBC is the smallest blood cell. Yes बिल्कुल, RBC is the smallest blood cell. RBC सबसे छोटी रक्त कोशिका है, आरबीसी सबसे छोटी होती है। एंड अगर आपसे पूछ लिया कि लार्जेस्ट ब्लड सेल कौन सी है, सबसे बड़ी ब्लड सेल्स कौन सी है, सबसे बड़ी रक्त कोशिका कौन सी है, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? क्या आ जाएगा आपका आंसर? क्या आ जाएगा? डब्ल्यूबीसी। चार क्वेश्चन हो गए कि नहीं हो गए? सबसे ज्यादा, सबसे कम, सबसे बड़ी, सबसे।
अब इन तीनों को हमें पढ़ना है, है ना। तीनों के काम अलग अलग हैं, बिल्कुल अलग अलग काम है। जरा एक नंबर पे लिखिए कौन सी, नंबर वन पे लिखेंगे आप आरबीसी। पॉइंट नंबर वन पे लिखिए आरबीसी। आरबीसी जिसको हम रेड ब्लड सेल्स के नाम से आम भाषा में जानते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं इसका साइंटिफिक नेम, पढ़े लिखे लोग या आपकी रिपोर्ट्स में इसको क्या कहते हैं, रिपोर्ट्स में लिखी हुई आती है अरिथ्रोसाइट्स। आरबीसी का अदर नेम क्या होता है, इसको अरिथ्रोसाइट्स कहते हैं। आप जरा ध्यान से समझो, साइट टर्म का मतलब होता है सेल, सेल का मतलब होता है कोशिका। अरिथ्रो शब्द जब जब आप देखोगे उसका मतलब होता है रेड यानी कि लाल कलर। इसका मतलब हमारे खून में लाल कलर वाली सेल्स कौन सी होगी, आरबीसी, अरिथ्रोसाइट्स होगी। आरबीसी का ही दूसरा नाम क्या होता है, अरिथ्रोसाइट्स होता है। आरबीसी को ही हम दूसरे से अरिथ्रोसाइट्स नाम से जानते हैं। तो आपकी रिपोर्ट्स में इसीलिए लिखा हुआ आता है कि अरिथ्रोसाइट्स कितनी है, कितनी होनी चाहिए। आपके बॉडी में अरिथ्रोसाइट्स की संख्या कम हो गई है, आपके बॉडी में ज़्यादा हो गई है, ऐसे आपके लिखे हुए आते हुए। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं बच्चा कि ये आरबीसी, मैंने कहा ना तीनों में से 99% में आरबीसी होती है, ये बात हमेशा याद रखिएगा। तीनों में से 99% में क्या होती है, आरबीसी। पॉइंट क्लियर हो गया है। अब बात करते हैं कि ये जो आरबीसी है इसके डिस्कवरी किसने की थी। हमारे ब्लड में आरबीसी होती है और इसका क्या काम होता है, इसके बारे में खोज करने वाले जो साइंटिस्ट हैं उनका नाम है sir Antony von Leeuwenhoek. Antony von Leeuwenhoek ये वो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने आरबीसी की खोज की थी। लिख दीजिए ल्यूवेनहॉक जी ने। एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक नहीं याद करोगे तो सिर्फ ल्यूवेनहॉक याद कर लो, क्योंकि एग्जाम में तो आपको बस टिक करना है ना, कौन सा आपको सब्जेक्टिव। तो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने सबसे पहले आरबीसी की डिस्कवरी की। बात करते हैं कि मैम आरबीसी की क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, आरबीसी कितनी होनी चाहिए हमारे बॉडी में। जब आप आरबीसी की क्वांटिटी की बात करते हो तो मेल बॉडी में और फीमेल बॉडी में, यानी कि लड़कों में और लड़कियों में आरबीसी की संख्या में डिफरेंस होता है। लड़कों में थोड़ी सी आरबीसी ज्यादा होती है, लड़कियों में थोड़ी सी आरबीसी कम होती है। मैंने आपको लास्ट क्लास में पढ़ाया था कि लड़कों में लड़कियों के मुकाबले में खून ज्यादा होता है। भाई जब खून ज्यादा है, खून लाल रंग का है और लाल रंग की किसकी वजह से हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन है आरबीसी के पास, तो आरबीसी भी ज्यादा हो गई। कितनी होनी चाहिए? मेल बॉडी में होनी चाहिए five to five point five millions मिलियंस और 100 M L H B. H B का मतलब मैंने क्या पढ़ाया था? एच बी का मतलब मैंने पढ़ाया था हीमोग्लोबिन। लास्ट क्लास में पढ़ा चुकी हूँ हीमोग्लोबिन क्या होता है, कितना होना चाहिए, सब पढ़ा चुकी हूँ। उनके अंदर हीमोग्लोबिन होता है, जानते हैं आप। तो कितने 100 एम एल हीमोग्लोबिन में लड़कों में 5 से 5.5 मिलियन आने चाहिए। कभी कभी बुक्स में 4.5 से 5.5 दिया हुआ होता है, वो भी सही है, ठीक है, घबराना नहीं है। लड़कियों में होनी चाहिए 4 से 4.5 मिलियन पर 100 एम एल एच बी, यानी कि 100 मिलीलीटर हीमोग्लोबिन में 4 से 4.5 मिलियन आपकी आरबीसी लड़कियों में कम होती है। अब मुझे पता है आपके दिमाग में जो क्वेश्चन आया होगा वो यही आया होगा, मैम लड़कों में थोड़ा खून ज्यादा क्यों होता है, लड़कियों में थोड़ा खून, है ना। अमरीश यादव, ओके बेटा कोई बात नहीं। हाँ जी, तो बात करते हैं कि मैम लड़कों में थोड़ा खून ज्यादा क्यों होता है। आप जानते हैं कि महिलाओं में हर महीने मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है, है ना, मासिक धर्म चक्र चलता है। उसके अंदर क्या होता है, लड़कियों के अंदर हर महीने जब एग रिलीज होते हैं, अंडे रिलीज होते हैं, उस अंडे को रिलीज करने के लिए लड़कियों के शरीर से ब्लड बाहर निकलता है और उसी मेंस्ट्रुअल फ्लो की वजह से लड़कियों के अंदर लड़कों के मुकाबले में थोड़ा खून कम होता है। लेकिन इतना कम नहीं होता है कि लड़कियों को खून पीने की जरूरत पड़ेगी आप लोगों की, है ना। इतना होता है कि वो सरवाइव कर लेंगी, वो सही से उनका बॉडी का सिस्टम चलता रहेगा। बात मेरी समझ में आ रही है ना आपको? इतना कम नहीं होता है कि वो आप लोग बोलते हो लड़कियां खून चूसती हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है, खून पीती हैं, ये सब तुम लोगों की बनाई हुई बातें हैं। इतना होता है कि वो अपना सिस्टम चला सकती हैं, बस पॉइंट इतना सा है कहने का कि थोड़ा सा उसके उनके अंदर मेंस्ट्रुअल फ्लो की वजह से हर महीने जो 28 दिन का साइकिल, 28 दिन के बाद एक साइकिल शुरू होती है, 4 दिन के लिए लड़कियों के लिए ब्लीडिंग होती है, उसमें उनका एग रिलीज होता है, जो एक नेचुरल प्रोसेस है जो हर एक महिला के अंदर होना चाहिए, जो होता आया है, सदियों से होता आया है और सदियों तक होता रहेगा, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि ब्लड बाहर निकल जाता है, इसलिए लड़कियों के अंदर खून कम है, तो लड़कियों के अंदर थोड़ी सी आरबीसी कम हो गई। आपका डाउट शायद माइंड में आया होगा, मैंने खत्म कर दिया होगा। तो क्वांटिटी की बात मैंने कर दी है कि इतनी इतनी क्वांटिटी होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर मैं एक पॉइंट क्लियर कर दूं, सिर्फ लड़का और लड़की में आरबीसी का डिफरेंस होता है, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स दोनों में इक्वल है, दोनों में बराबर है, ऐसा नहीं किसी में कम किसी में ज्यादा, कुछ नहीं होता है, ठीक है। बात खत्म हो गई। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। तो बच्चा अगला पॉइंट ये आता है कि आरबीसी जो है वो कहाँ बनती है, आरबीसी का फॉर्मेशन कहाँ होता है, कहाँ बनती है ये आरबीसी, कहाँ से आई है इतनी सारी आरबीसी। तो बच्चा आरबीसी ब्लड के अंदर है, अब ब्लड कहाँ बनता है? तो लास्ट क्लास में मैंने पढ़ाया था, ब्लड बनता है बोन मैरो में। तो इस तरीके से आपकी एक लंबी सी हड्डी है और लंबी सी हड्डी के बीच में खोखला पार्ट पड़ा है और इस खोखले पार्ट को हम बोन मैरो कहते हैं, इसे हम अस्थि मज्जा कहते हैं। और इसी बोन मैरो का एक हिस्सा होता है जिसे हम रेड बोन मैरो कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? रेड बोन मैरो कहते हैं। और यहाँ पर जो सेल्स बनती हैं वो कौन सी सेल्स बनती हैं? वो आरबीसी बनती हैं, वो रेड ब्लड सेल्स बनती हैं, लाल रक्त कोशिकाएं बनती हैं। तो अगर आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ ले कि आरबीसी हमारे बॉडी में कहाँ बनती है, तो जो लंबी लंबी हड्डियां होती हैं उसके बीच में जो खोखला पार्ट पड़ा है जिसको हम बोन मैरो, हिंदी में जिसे हम अस्थि मज्जा कहते हैं, तो इसी अस्थि मज्जा में लाल कलर की जो सेल्स बनती हैं उनको हम क्या कहते हैं? लाल रुधिर कोशिका कहते हैं, यानी कि इनका फॉर्मेशन रेड बोन मैरो से। पॉइंट क्लियर हो गया। अब आप कहोगे मैम हड्डियों के बीच में बना खून अभी बाहर कहाँ से आती है? तो हड्डियां होती हैं पोरस। पोरस का मतलब क्या होती है? छिद्रित होती है, छेद होते हैं हड्डियों के अंदर छोटे छोटे, और इन्हीं छेद से खून बाहर आ गया। और जब खून बाहर आ गया आपकी नसों के अंदर तो भाई उस खून में क्या आ गई? आरबीसी भी आ गई। तो इसका मतलब खून दौड़ रहा है आपकी नसों में, आरबीसी भी दौड़ रही है, रही होंगी, है ना। तो आरबीसी कहाँ बनी? रेड बोन मैरो में बन गई है। अब बच्चा जो सेल्स होती है ना, इनका पर्टिकुलर एक लाइफ स्पेन होता है, यानी कि इनका एक जीवन काल होता है कि इतने जीवन काल तक ये सरवाइव करेंगी, उसके बाद ये मर जाएंगी। तो जो आरबीसी है ना, जी हाँ, आपको मैं एक पॉइंट क्लियर कर दूं, हमारे बॉडी में एक दिन में हजारों लाखों सेल्स बनती हैं, हजारों लाखों सेल्स मरती हैं, फिर बनती हैं, फिर मरती हैं, ऐसा चलता है। जैसे हम इंसान हैं, हर एक लिविंग प्राणी है, उसका एक जीवन काल निश्चित, आए हो तो जाना तय है, है ना। मृत्यु आप जानते हैं सबसे कठोर सत्य है, उसका सामना सबको करना पड़ेगा। ठीक है, ऐसे ही हमारे बॉडी में सेल्स बनती हैं, मरती हैं, बनती हैं, मरती हैं। तो आरबीसी कितने दिन तक सरवाइव करती है? 120 डेज तक, 120 दिन तक इनका लाइफ स्पेन होता है। 120 दिन तक ये सरवाइव करती हैं, उसके बाद इनकी डेथ हो जाती है। या तो मैं कह दूं डेथ या मैं कह दूं ब्रेकडाउन, यानी कि टूट गई या मर गई, बात तो बराबर है ना। अब ये मरने के लिए कहाँ जाती है? ये जाती है दो ऑर्गन्स में, एक होता है आपका लीवर और दूसरा होता है स्प्लीन। लीवर को हम यकृत कहते हैं, लीवर के बारे में आप वाकिफ होंगे। स्प्लीन को हम प्लीहा कहते हैं। ये प्लीहा के बारे में शायद आपने नहीं, या एक थैली जैसा सा ऑर्गन होता है पीछे आपका, ठीक है। तो मैं अगर मैं बात करूं कि आरबीसी बनी यहाँ पर 120 दिन तक जिंदा रही, जो इनका काम है वो काम करती रही, उसके बाद ये मरने के लिए दो ऑर्गन्स में जाती है, लीवर एंड स्प्लीन। <coughs> यकृत और प्लीहा। प्लीहा को आम भाषा में बुक्स में आपको तिल्ली भी मिलेगा लिखा हुआ।
तो तिल्ली भी हम प्लीहा को कहते हैं। अब बच्चों लीवर में बहुत कम जाती है, लीवर में आरबीसी मरने के लिए कम जाती है, लेकिन स्प्लीन में क्या जाती है, ज़्यादा जाती है। तो इस तरीके से मान लो आपका स्प्लीन है, यहाँ पे आरबीसी आई और ये आकर टूट गई, यानी कि ठीक है। अब आपसे पूछे कि आरबीसी कहाँ जाके मरती हैं, तो आप कहोगे लीवर और स्प्लीन। इसीलिए हम लीवर और स्प्लीन को क्या कहते हैं, ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी कहते हैं। ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी का मतलब होता है आरबीसी का कब्रिस्तान। जैसे कब्रिस्तान में हम किसको लेके जाते हैं, मुर्दा लोगों को लेके जाते हैं, मरे हुए लोगों को। ऐसे ही आरबीसी भी मरने के लिए कहाँ आई, लीवर और स्प्लीन में। लेकिन बच्चों चूंकि ज्यादा मरती है स्प्लीन में, इसलिए कुछ बुक्स वाले लिख देते हैं spleen is known as graveyard of RBC. Spleen को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। मैंने कहा ना <coughs> स्प्लीन और लीवर दोनों ही मरते हैं, लेकिन ज्यादा अगर आप दोगे प्रियोरिटी बेसिस पे क्वेश्चन को आंसर तो वो स्प्लीन होगा आपका। अगर दोनों आए तो बोथ का ऑप्शन सही होगा। तो हमने स्प्लीन को ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी कह दिया, आरबीसी का कब्रिस्तान कह दिया कि भैया यहाँ पर ये कब्रिस्तान जाकर आरबीसी। अब बच्चों कुछ समय के लिए मर गई, उसके बाद आरबीसी स्प्लीन में जो मरी तो कुछ समय के बाद वापस रीजनरेट होने लगी, वो वापस से उनका पुनर्निर्माण होना शुरू हो जाता है। उनका क्या शुरू हो जाता है, रीजनरेशन शुरू हो जाता है। रीजनरेशन का मतलब है पुनर्निर्माण, ठीक है, वो वापस से रीजनरेट होना शुरू हो जाता है, उनका पुनर्निर्माण शुरू हो जाता है। और आरबीसी का पुनर्निर्माण सिर्फ और सिर्फ स्प्लीन में होता है, यानी कि प्लीहा में। तो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि आरबीसी आई, आकर यहाँ मर गई, मरने के बाद कुछ समय के बाद ये आरबीसी वापस से रीजनरेट होकर यहीं पे स्टोर हो गई। अब कभी अगर हमारे बॉडी में आरबीसी की कमी पड़ गई तो हम किससे मांग लेंगे, इनको कहेंगे स्प्लीन, स्प्लीन थोड़ी सी आरबीसी। इसीलिए स्प्लीन को blood bank of human body कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है, blood bank of human body. एक बात बताओ, अगर आपके शरीर के अंदर खून की कमी होगी तो आप खून कहाँ से लेते हो? आप ब्लड बैंक जाते हो ना, तो आपके यार दोस्त ने दे दिया, ठीक है, अब लेकिन किस्मत वाले आप नहीं हो सारे, या ऐसे यार दोस्त आपने नहीं, तो आप ब्लड बैंक जाओगे, खरीदोगे खून, है ना। लेकिन थोड़ा बहुत अगर आपके बॉडी में आरबीसी पाई गई तो हमारी स्प्लीन के पास हल्की फुल्की दो चार परसेंट आरबीसी स्टोर, इसलिए हमने स्प्लीन ब्लड बैंक।
क्या समझे आप? इतना समझे होंगे, आरबीसी बनी रेड बोन मैरो में, 120 फाइव करी, इन काम होता है वो काम करती है, काम में बता क्या होता है, है ना। उसके बाद ये मरने के लिए लीवर और स्प्लीन दो ऑर्गन्स में जाती है, लीवर में कम जाती है, ज़्यादा जाती है, इसलिए हम स्प्लीन यानी कि जिसे या तिल्ली के नाम से जानते हैं, आरबीसी का ग्रेवयार्ड यानी कि कब्रिस्तान भी कहते हैं। के बाद जो स्प्लीन में जाके मरती है वो कुछ समय के बाद वापस से रीजनरेट हो जाती है, है ना, वापस से ताकत आ गई, वो जिंदा हो गई और वो वहीं पर जाके स्टोर। अब किसी दिन अगर हमारे बॉडी को थोड़ा बहुत आरबीसी, तो बच्चा आप बता दोगे थोड़ी बहुत आरबीसी लेगी वो हमारे, यहाँ पर मैं आपको एक पॉइंट क्लियर कर देना, खून लाल आरबीसी, आरबीसी ये हमारे खून की मुख्य कोशिकाएं क्या है ये? अगर आपसे पूछ लेना ब्लड की मेन सेल्स कौन सी है, मेन सेल्स ऑफ ब्लड बता देना, मुख्य कोशिकाएं हम ब्लड की आरबीसी को मानते हैं। क्यों? क्योंकि आरबीसी रेड है। क्या है बच्चा? रेड है। और रेड किसकी वजह से बता दो? रेड है मैम हीमोग्लोबिन वजह से, हीमोग्लोबिन की वजह से। भाई आरबीसी के पास हीमोग्लोबिन है इसलिए वो लाल है, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स के पास नहीं है इसलिए है ना। तो इसलिए मैंने कहा खून लाल, आरबीसी लाल। या तो मैं ये कह दूं आरबीसी का रेड कलर हीमोग्लोबिन की वजह से है, या मैं ये कह दूं खून का लाल कलर are, आपके हीमोग्लोबिन की वजह से है। पॉइंट दोनों बराबर है ना, पॉइंट आपके लिए दोनों बराबर। ठीक है बच्चा, समझ गए? तो ब्लड की मेन सेल्स मैं पहले पढ़ा चुकी हूँ। आरबीसी स्मॉलेस्ट ब्लड सेल्स होती है, स्मॉलेस्ट ब्लड सेल्स क्यों होती है? क्योंकि मैम संख्या में ज्यादा है, संख्या में ज्यादा है। ये हमारे रक्त की सबसे छोटी कोशिकाएं होती हैं। इनका आकार कैसा देखने को मिलेगा? आरबीसी आपको देखने को कैसी मिलती है? आरबीसी दिखती है बच्चा डंबल के आकार की। ऐसा डंबल होते ना जिम में आपने देखे होंगे, डंबल से देखे होंगे, इन डंबलाकार की, है ना। और जब हम आरबीसी को माइक्रोस्कोपिक इमेज देखते हैं तो आरबीसी बाइकॉनकेव शेप की दिखती है। कैसी? बाइकॉनकेव। और बाइकॉनकेव का मतलब होता है द्वि अवतलाकार, द्वि अवतलाकार शेप है। या कभी-कभी बुक्स में लोग बोल लिख देते हैं अंडाकार की होती है, अंडे जैसे दिखती है, कुछ ऐसा सा बना देते हैं। परफेक्ट जो आप आपसे एग्जाम में पूछेगा कि आरबीसी का आकार कैसा होता है, तो ऑप्शन में मिलेगा डंबल के आकार की होती है, बाइकॉनकेव होती है, अंडे के आकार की होती है। ऐसे आपके जो ऑप्शन।
ठीक है बच्चों, पॉइंट क्लियर हो गया है क्लास में। हाँ जी, समझ में आ गया है। ओके, चलो अब बात ये आती है, ये बात होगी आरबीसी का शेप कैसा होता है, कहाँ बनती है आरबीसी, कहाँ मरती होती है, क्वांटिटी, दूसरा नाम क्या है, सारे पॉइंट। अब बात जो आती है वो क्या है? हाँ, छोटी बड़ी आरबीसी हम आगे बात करेंगे। आरबीसी का फंक्शन क्या होता है, क्या काम करती है। मैंने कहा RBC is the main cell of blood. RBC को हम हमारे खून का कहते हैं। भाई जो खून का मेन काम है वो आरबीसी करता है, सीधी बात। अब मुझे ये बता दो खून का मेन काम क्या है। मैंने कहा ना अगर मैं आपका सारा खून निकाल लूं तो आप एक सेकंड में दम घुटेगा, दम घुट के मर जाओ। इसका मतलब मैम खून का मेन काम एक ही है। क्या काम है बच्चा, आपको पढ़ा चुके हो ना, तो किसकी सप्लाई करना, ऑक्सीजन की सप्लाई। खून के अंदर जो आरबीसी उसका काम क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस, यानी कि आरबीसी का काम क्या होता है, गैसों को ट्रांसपोर्ट करना। अब हमारे बॉडी में होती है आरबीसी ऑक्सीजन को भी ट्रांसपोर्ट करता है। अब मैं, हमने तो पढ़ा है आरबीसी, नहीं भैया अगर ऑक्सीजन को ही करता अकेला तो फिर CO2 जो बाहर आप सांस, ये CO2 आपके कौन लेगा? हमेशा और हमेशा आपको ये चीज बतानी है कि आरबीसी दोनों गैसों को, नॉट ओनली फॉर ऑक्सीजन, दोनों गैसों को, दोनों गैसों का संवहन करता है, ऑक्सीजन और CO2। हाँ वो बात अलग है आरबीसी ऑक्सीजन 100% ट्रांसपोर्ट, लेकिन CO2 सिर्फ और सिर्फ 5% बाकी बात करेंगे। ये हम पढ़ेंगे कल की क्लास में कि कैसे गैसों को करता है, क्या करता है। आज ज़्यादा हेडेक सा हो रहा है, ठीक है बच्चों, ये हम कल की क्लास के लिए कल पढ़ाऊंगी कैसे ऑक्सीजन को ले लेके जाता है, कैसे CO2 को लेके आता है। और फिर मैं कल पढ़ाऊंगी, आपने सुना होगा कि बंद कमरे में अंगीठी जलाकर नहीं, आपका दम घुट के मर जाओ, है ना। वो भी सारी बातें हम कल की क्लास आज के लिए कुछ बाय बाय, टेक।
बहुत तेज बारिश हो रही है। उसके बाद है रंजय कुमार रंजन, न्यूटन राज, ओके, कमलेश, बिमल कुल्लू, राहुल, पंकज, दीपिका त्रिपाठी, पूनम कुमारी। चलो भाई अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। हम क्या पढ़ रहे थे? हम HUMAN BLOOD का चैप्टर पढ़ रहे थे और HUMAN BLOOD में हमने प्लाज्मा कंप्लीट कर लिया था। क्या आप सब लोग मुझे बता सकते हो कि प्लाज्मा का पीला रंग किस पिगमेंट की प्रेजेंस से होता है? हाँ जी बताइए, प्लाज्मा का जो पीला रंग होता है वो किस पिगमेंट की उपस्थिति के कारण होता है? बता सकते हो आप इसका आंसर? कमलेश ने सबसे पहले आंसर दिया है बिलीरुबिन, रीनू ने आंसर दिया बिलीरुबिन। बहुत बढ़िया, शानदार। चलो अब स्टार्ट करते हैं। हम rbc पढ़ रहे थे कि प्लाज्मा हमारा कंप्लीट हो गया था। ब्लड में तीन टाइप की सेल्स होती हैं। 99% में कौन सी सेल्स होती हैं? 99% में होती है rbc। rbc क्या होती है, इसका दूसरा नाम क्या है? rbc किस कलर की होती है, कहां बनती है, कहां मरती है, इनका जीवन काल कितने दिनों का होता है, ये सब कुछ मैं आपको पढ़ा चुकी थी, राइट। अब कुछ पॉइंट जो रहा था लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था कि rbc के अंदर न्यूक्लियस नहीं होता। मैंने कहा था मैमल्स की rbc में न्यूक्लियस नहीं होता, लेकिन बच्चा तीन ऐसे मैमल्स हैं, जिराफ हो गया, लामा हो गया, ऊंट हो गया, उनकी rbc में न्यूक्लियस होता है। तो अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ देता है, तो आपको याद होना चाहिए। अब कुछ नोट डाल के पॉइंट लिखो। नोट का मतलब होता है मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कभी कभार क्वेश्चन सीधे एग्जाम में आ जाते हैं। नोट का मतलब 1000 का नोट नहीं है, नोट का मतलब है जो एग्जाम में डायरेक्टली आते हैं क्वेश्चन और जो बहुत बार रिपीट भी होते हैं। चलो अगर आपसे पूछ ले कि लार्जेस्ट rbc किसकी होती है, आपसे पूछा कि largest rbc in the universe, in the universe का मतलब है इस संसार में वो कौन सा जीव है जिसके खून की rbc सबसे बड़ी होती है। तो लिखिए संसार में सबसे बड़ी rbc किसकी होती है, संसार में सबसे बड़ी rbc किसकी देखने को मिलती है? भाई खून तो सारे जीवों में होता है ना, तो सारे जीवों में rbc होती है, तो सबसे बड़ी rbc किसकी होगी? देखो rbc अलग-अलग जीवों के खून में अलग-अलग क्या होता है बच्चा, सारा का सारा। हाँ rbc का फंक्शन पढ़ेंगे अभी, रुक जाइए, rbc का फंक्शन आएगा अभी 5 मिनट के बाद। तो एक एम्फीबियन होता है, एम्फीबियन का मतलब समझते हैं आप? एम्फीबियन का मतलब होता है जो ड्यूल लाइफ जीता है, उभयचरी, जो पानी और धरती दोनों में रह सके उन्हें उभयचरी जीव कहते हैं। तो एम्फीबियन में कौन सा एम्फीबियन है? एमीफ्यूमा। एमीफ्यूमा एक, एक एम्फीबियन है और ये जो एमीफ्यूमा होता है ऐसे सांप का जैसा होता है, जैसे सांप होता है ना वैसा दिखने में होता है, लेकिन सांप नहीं होता है, ये एम्फीबियन होता है और इसकी rbc सबसे बड़ी rbc होती है। तो आपसे ये पूछेगा सबसे बड़ी rbc किसकी होती है, तो आपको वहां पर ऑप्शन मिलेगा एम्फीबियन की होती है या स्तनधारियों की होती है, किसका होता है, ऐसा आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप बताएंगे वो एक उभयचरी जीव की होती है, एमीफ्यूमा की होती है, एमीफ्यूमा होता है, ठीक है। चलो अब चलते हैं इसका just opposite, smallest RBC in the universe. Smallest RBC किसकी है? सबसे बड़ी होगी तो एक एम्फीबियन की होगी। स्मॉलेस्ट आरबीसी सबसे छोटी किसकी है? जब सबसे छोटी की बात करते हो ना बच्चा, वो होता है कस्तूरी मृग, कस्तूरी हिरण होता है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं मस्क डियर। मस्क डियर, कस्तूरी मृग, मृग का मतलब होता है हिरण, हिरण की आरबीसी सबसे छोटी होती है। अब हिरण किस में आता है? मैमल्स में आता है, मतलब स्तनधारियों में आता है। तो अगर आपसे पूछ लिया कि सबसे छोटी आरबीसी किसकी है, तो आप क्या बताएंगे बच्चा? सबसे छोटी होती है एक मैमल्स की, और कौन सा मैमल है वो, कौन सा स्तनधारी है? वो होता है मस्क डियर, मतलब कस्तूरी मृग होता है, एक हिरण होता है। अब ये तो हो गया यूनिवर्स में। देखो यूनिवर्स में बड़ी और छोटी पूछा तो सबसे बड़ी किसकी होगी? एम्फीबियन की होगी। कौन सा एम्फीबियन? एमीफ्यूमा। सबसे छोटी किसकी होगी? स्तनधारियों की। कौन सा स्तनधारी? हिरण। हिरण किस में आएगा? गाय, भैंस, घोड़ा, बकरी, खरगोश, कुत्ता, बिल्ली, हिरण किस में आते हैं? मैमल्स में आते हैं। अब एक पूछ ले आपसे, largest RBC in mammals, largest RBC in mammals, mammals में सबसे बड़ी आरबीसी किसकी होती है? गाय, भैंस, घोड़ा, बकरी, हाथी, इन सब में सबसे बड़ी आरबीसी किसकी होगी? तब आप बताओगे वो होती है एलिफेंट की, वो होती है हाथी की। हाथी की आरबीसी सबसे बड़ी होती है। तो चार क्वेश्चन हो गए आपके यहां से। यूनिवर्स में सबसे बड़ी एम्फीबियन की, सबसे छोटी मैमल्स की, मैमल्स में सबसे बड़ी किसकी? मस्क डियर की, कस्तूरी हिरण की, और सबसे छोटी की, सबसे छोटी किसकी? कस्तूरी मृग की, और सबसे बड़ी किसकी? एलिफेंट की, हाथी की आरबीसी होती है। ये कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो डायरेक्टली एग्जाम में बन जाते हैं आपके। क्लास यहां से तो बिल्कुल सही चल रही है बच्चा, जो डायरेक्टली एग्जाम में बन जाते हैं यहां से। ये चारों नोट डाउन कर लीजिएगा। अब बात आती है मैम आरबीसी करता क्या है, what is the function of RBC, RBC का काम क्या होता है? इतनी सारी आरबीसी हैं तो ये आरबीसी कुछ ना कुछ तो काम करती होंगी। आरबीसी का कार्य क्या है, काम क्या करता है आरबीसी? तो आरबीसी बच्चा हमारे बॉडी में ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस, गैसों का संवहन करता है। आरबीसी ट्रांसपोर्ट करता है कौन कौन सी गैस को? ऑक्सीजन एंड को हमारे बॉडी में ट्रांसपोर्ट करता है। ट्रांसपोर्ट का मतलब क्या है? हमारी बॉडी में जहां जहां जिस सेल को, जिस टिश्यू को, जिस ऑर्गन को ऑक्सीजन और CO2 चाहिए, उन सबके पास कौन पहुंचाता है? आरबीसी पहुंचाता है। अक्सर कुछ बुक्स वाले या एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है तो वो पूछता है आरबीसी का काम क्या है, तो बच्चों ने सिर्फ इतना रट्टा लगाया होता है आरबीसी का काम होता है ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करना। नो, आरबीसी ऑक्सीजन एंड CO2 दोनों को ट्रांसपोर्ट करता है। ये दोनों को ट्रांसपोर्ट करता है। कैसे करता है अभी सुनो, इस चीज को बहुत ध्यान से सुनने की कोशिश करना बच्चा, क्योंकि यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। ये बताओ आरबीसी किस कलर का है? रेड कलर का है, लाल रंग का है। और लाल रंग के लिए कौन सा पिगमेंट मैम ने पढ़ाया था? मैम ने पढ़ाया था हेमोग्लोबिन, पढ़ाया था ना, मैंने कहा था एचबी लिखते हैं। आरबीसी का लाल रंग या खून का लाल रंग किसकी वजह से है? हीमोग्लोबिन की वजह से है। और बच्चा हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन और CO2 का ट्रांसपोर्ट करता है। आपसे पूछे डब्ल्यूबीसी क्या ऑक्सीजन और CO2 का ट्रांसपोर्ट कर सकती है? नहीं कर सकती, क्योंकि डब्ल्यूबीसी में क्या नहीं होता है? डब्ल्यूबीसी में आप कहोगे बच्चा हीमोग्लोबिन नहीं होता है, इसलिए वो ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकती। तो सिर्फ आरबीसी ही ऑक्सीजन और CO2 को ट्रांसपोर्ट कैसे कर सकती है? क्योंकि आरबीसी के पास हीमोग्लोबिन होता है, और हीमोग्लोबिन का काम क्या होता है? अपने साथ ऑक्सीजन को जोड़ना, अपने साथ CO2 को जोड़ना। कैसे? तो जरा ध्यान से सुनो, हीमोग्लोबिन अपने साथ जोड़ता है ऑक्सीजन को, तो यहां से एक परमानेंट पिगमेंट बनता है HbO2, और इसे कहा जाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन। इसका नाम क्या पड़ता है? ऑक्सी हीमोग्लोबिन नाम पड़ता है। तो अगर आपसे मैं ये पूछ लूं कि हमारी बॉडी में ऑक्सीजन गैस किस फॉर्म में होती है, तो आपको लिखना है हमारे बॉडी में ऑक्सीजन गैस ऑक्सी हीमोग्लोबिन की फॉर्म में होती है। भाई एनवायरमेंट में कैसे है? O2 की फॉर्म में है, लेकिन हमारे बॉडी में ऑक्सीजन अकेला नहीं होता है, वो किसके साथ जुड़ा हुआ होता है? वो हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ा हुआ होता है। तो मैंने जैसे ही सांस लिया तो मैंने एयर लिया, एयर में हवा ली, और हवा बच्चा मेरे फेफड़ों तक जाती है, और फेफड़ों के पास ऑक्सीजन जो होता है उस हवा में से सिर्फ ऑक्सीजन फेफड़ों में जो खून है, खून में जो आरबीसी है, आरबीसी के पास जो हीमोग्लोबिन है उसके साथ जुड़ जाता है। और अब मेरे बॉडी में ऑक्सीजन किसके साथ घूम रहा है? आरबीसी के साथ, बोले तो हीमोग्लोबिन के साथ घूम रहा है। तो मेरे बॉडी में, आपके बॉडी में जो ऑक्सीजन है वो इस फॉर्म में होती है, वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन की फॉर्म में होती है।
तो ये सारा का सारा ऑक्सीजन हमारी सेल्स के पास पहुंचता है। कौन लेकर जाता है जरा बताओ? हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन किसके अंदर है? rbc के अंदर। और सेल्स के पास पहले से रहता है ग्लूकोज। ये ग्लूकोज कहां से आया कोशिकाओं के पास? तो इंट्रोडक्शन वाली वीडियो देखी होगी, उसमें मैंने बताया था ग्लूकोज खाना खाने से आता है। आप जो खाना खाते हैं उस खाने से हमारे बॉडी में ग्लूकोज बनता है और ग्लूकोज के पास आता है ये ऑक्सीजन। कौन लेके आता है? हीमोग्लोबिन। और ये ऑक्सीजन लाकर इस ग्लूकोज का तोड़ता है और जैसे ही ऑक्सीजन ग्लूकोज को तोड़ता है तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस पानी प्लस एनर्जी एटीपी के रूप में बनती है हमारे बॉडी में। तो हीमोग्लोबिन जब कभी किसी सेल के पास गया तो ऑक्सीजन गैस लेकर गया। अब जब ये आएगा तो खाली हाथ नहीं आएगा, ये अपने साथ क्या लेकर आएगा? CO2। CO2 बोले तो कार्बन डाइऑक्साइड। याद करो लास्ट क्लास में मैंने पढ़ाया था हमारे बॉडी में दो टाइप का ब्लड होता है, एक ऐसा खून जिसमें ऑक्सीजन रहता है, एक ऐसा खून जिसमें CO2 रहता है। पढ़ाई थी ना मैंने ये बात। तो हीमोग्लोबिन एक गाड़ी है जिस गाड़ी में बैठ के ऑक्सीजन हमारी सेल्स, हमारे टिश्यूज, हमारे, हमारे ऑर्गन्स तक पहुंचता है और CO2 उस गाड़ी में वापस आता है। CO2 वापस आता है। नहीं लालू बेटा सबकी सही चल रही है। CO2 वापस आता है। तो बच्चा जब CO2 आएगा वापस तो कैसे आएगा? Hb plus CO2, Hb plus CO2, तो यहां पे क्या बन जाएगा? HbCO2 बन जाएगा, HbCO2 बन जाएगा। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा कि हमारी बॉडी में ऑक्सीजन और CO2 का संवहन कौन करता है? rbc। rbc में कौन करता है? हीमोग्लोबिन करता है। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को लेके जाता है और CO2 को लाता है। अब जरा ध्यान से सुनना एक बात, हीमोग्लोबिन 100% ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है। हमारी बॉडी में जितनी भी ऑक्सीजन हमारे हर एक ऑर्गन तक पहुंचती है वो सारी हीमोग्लोबिन के थ्रू पहुंचती है। लेकिन बच्चा हीमोग्लोबिन जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड सिर्फ और सिर्फ 75% ट्रांसपोर्ट करता है। कार्बन डाइऑक्साइड को सिर्फ 75% ये हमारे बॉडी में ट्रांसपोर्ट करता है। तो अब ये बताओ मैम, फिर बाकी का 35, 35 बचा है या 25 बचा है? 70, 80, 90, 100, बाकी का 25% जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कहां जाता है? तो बाकी का कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और हमारे बॉडी में 60 से 70% पानी होता है, इसके साथ जुड़ जाता है। और जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड पानी के साथ जुड़ता है एक एसिड बन जाता है। कौन सा एसिड? कार्बोनिक एसिड, कार्बनिक अम्ल बन जाता है। तो ये 25% में हमारे बॉडी में एक एसिड बन जाता है कार्बन डाइऑक्साइड से।
अब मुझे ये बताओ कि क्या क्या पढ़ लिया हमने, क्या फंक्शन हुआ आरबीसी का? मैम आरबीसी में क्या है? आरबीसी में है आपका हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन क्या करता है? तो हीमोग्लोबिन 100% ऑक्सीजन को हमारे बॉडी की सेल्स, टिश्यूज, ऑर्गन्स के पास पहुंचाता है। जब वापस आता है तो अपने साथ 75% कार्बन डाइऑक्साइड को ले आता है। बाकी का 25% कार्बन डाइऑक्साइड से क्या बन जाता है हमारे बॉडी में? एक एसिड बन जाता है। कौन सा एसिड? कार्बोनिक एसिड, कार्बोनिक अम्ल। तो अब बताओ, आज के बाद कोई आपसे पूछ ले कि आरबीसी का काम क्या है, तो मैंने कहा था RBC is the main cell of blood. मैंने कहा था कि आरबीसी हमारे ब्लड की मुख्य कोशिका है। ब्लड का मेन काम क्या होता है? अगर मैं आपसे पूछूं, खून बहुत सारे काम करता है, लेकिन खून का कोई एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन बताओ, तो आप बताना खून ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है। तो बताओ जरा, खून ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है, ये मेन काम है, कौन कर रहा है? आरबीसी। इसीलिए तो ब्लड की मेन सेल कौन सी है? आरबीसी है। तो क्या आप बिना आरबीसी के सरवाइव कर सकते हो? नहीं, क्योंकि बिना आरबीसी के तो मैम ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन रुक जाएगा हमारे बॉडी में, हमें तो हार्ट अटैक आ जाएगा, हमारे बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम हो जाएगा, तो बच्चा हम मर जाएंगे। इसीलिए जब कोई इंसान मर जाता है तो उसकी डेड बॉडी किस कलर की हो जाती है? नीले कलर की हो जाती है। क्यों? क्योंकि उसके बॉडी में ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन रुक जाता है और उसके खून में CO2 ज्यादा हो जाती है। और मैंने पढ़ाया था, ऐसा खून जिसके अंदर CO2 ज्यादा होता है वो खून नीला या गह, अगर बहुत ज्यादा CO2 है तो वो आगे चलकर डार्क ब्लू कलर या हल्का सा काले कलर का दिखने लग जाता है। तो बातें आप रिलेट कर पा रहे हैं सारी की आरबीसी को ही हमने ब्लड की मेन सेल क्यों बोला, मतलब आरबीसी क्या काम करता है, मेन काम करता है। अब बात आती है कुछ पॉइंट्स की, जो पॉइंट्स नोट करो। अगर आपके बॉडी में कभी आरबीसी की संख्या में कमी आ गई, मान लो आरबीसी क्या हो गई, डिक्रीज हो गई, भाई हो सकता है ना आरबीसी की कमी हो गई, जितनी आरबीसी आनी चाहिए उतनी आरबीसी आपके बॉडी में नहीं बन रही है, तो आपको डॉक्टर बोलेगा देखिए आप चल रहे हो अरिथ्रोसाइटोपिनिया स्टेज में, और अरिथ्रोसाइटोपिनिया का मतलब होता है आरबीसी की कमी, और आरबीसी की कमी मतलब खून की कमी, और खून की कमी मतलब अनेमिया। तो आपके अंदर रक्त क्षीणता हो जाएगी, और रक्त क्षीणता का मतलब होता है खून की कमी या रक्तलापता, खून की कमी हो जाती है। अरिथ्रोसाइटोपिनिया एक स्टेज है जिस स्टेज के अंदर आपके बॉडी में आरबीसी की संख्या में कमी आ जाती है, और अगर बहुत दिनों तक ये स्टेज चलती रही तो आपको आगे चलकर एक खतरनाक अनीमिया हो जाएगा, मतलब आपके बॉडी में खून की कमी हो जाएगी। फिर आपको खून चढ़वाना पड़ेगा, किसी से लेना पड़ेगा, ब्लड बैंक से, या कोई डोनर ढूंढना पड़ेगा जिससे आप खून ले लो।
तो पॉइंट समझ पा रहे हो, आरबीसी की कमी मतलब खून की कमी भाई, और खून की कमी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? अनेमिया। अगर किसी दिन आरबीसी ज्यादा हो जाए, आरबीसी की संख्या में बढ़ोतरी हो जाए, भाई आरबीसी तो सेल है, कभी कम हो सकती है कभी ज्यादा हो जाती है, तो अगर आरबीसी की संख्या इंक्रीज हो जाए, बहुत ज्यादा इसमें बढ़ोतरी हो जाए, ऐसे इंक्रीज का सिंबल लगा लो कि आरबीसी इंक्रीज हो गई, ऊपर वाले में सिंबल लगा लो डिक्रीज का, कि अगर आरबीसी बहुत ज्यादा डिक्रीज हो गई तो क्या हो गया। तो अगर आरबीसी की संख्या में बढ़ोतरी हो जाती है, बहुत ज्यादा आरबीसी बन जाती है, तो उस स्टेज को क्या कहा जाता है? उस स्टेज को कहा जाता है पॉलीसाइथेमिया स्टेज। पॉलीसाइथेमिया स्टेज लिखेंगे, पॉलीसाइथेमिया स्टेज। ये वो स्टेज है जहां पे आरबीसी ज्यादा हो जाती है। पॉली शब्द का मतलब हमेशा ज्यादा होता है, पॉली का मतलब होता है ज्यादा, और इसमें क्या होता है, ज्यादा आरबीसी हो जाती है तो ज्यादा खून गाढ़ा सा हो जाता है और आपकी स्किन के ऊपर ब्लैक स्पॉट पड़ने लग जाते हैं। ब्लैक स्पॉट का मतलब है काले काले धब्बे पड़ने लग जाते हैं। कभी कभार देखना अचानक से आपकी स्किन पे ऐसे नीला सा धब्बा या काला सा धब्बा पड़ने लग जाता है, सब तक खून जम सा गया, एक जगह कलेक्ट हो गया है, तो वो कभी कभार उस जगह आरबीसी ज्यादा हो जाती है, इसलिए ऐसा हो जाता है। तो अगर आरबीसी ज्यादा हो जाती है तो आपकी स्किन के ऊपर, आपकी त्वचा पर काले रंग के धब्बे पड़ने लग जाते हैं, खून थोड़ा सा क्लोट बनने लग जाते हैं, इसी को पॉलीसाइथेमिया स्टेज कहा जाता है। आरबीसी में कमी एरिथ्रोसाइटोपिनिया, आरबीसी ज्यादा होना पॉलीसाइथेमिया। अब बच्चा एक बीमारी और है, सुन लीजिए, जिसको बोलते हैं sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia, sickle cell anaemia. सबसे पहली बात, ये बीमारी क्या होती है? ये एक बीमारी जेनेटिक डिजीज है, ये एक जेनेटिक डिजीज है। जेनेटिक का मतलब क्या होता है? आनुवंशिक रोग है। अच्छा, आनुवंशिक रोग क्या होते हैं सुन लो। ऐसी बीमारी जो आपको पिछली पीढ़ी से मिली है, जो पिछली पीढ़ी से मिली है, और जब आपका जन्म हुआ तो आपके साथ जिस बीमारी का जन्म हुआ और जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आगे से आगे आगे से आगे चलती रहती हैं, उन बीमारियों को जेनेटिक डिजीजेस कहा जाता है, उन्हें आनुवंशिक रोग कहा जाता है। ऐसी बीमारी जो जन्म के साथ आई है और जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती है, उस बीमारी को सिकल सेल अनेमिया कहा जाता है।
और ये ऐसी बीमारी है जो बाय बर्थ आती है आप में, जन्म के साथ ही आती है, और आप में है तो आपसे आपके बच्चों में जाएगी, आपके बच्चों से उनके बच्चों में जाएगी, इसीलिए इसका नाम पड़ा है जेनेटिक डिजीज। और इस बीमारी में क्या होता है, देखो अनेमिया का मतलब तो खून की कमी होता है, तो सिकल सेल अनेमिया में क्या होता है, आरबीसी का आकार कुछ ऐसा हो जाता है। हसिया होता है ना, हसिया जिससे आप घास काटते हो, हमारे यहाँ हसिया दराती बोलते हैं, अब आपके यहाँ क्या बोलते हैं उसे पता नहीं, जिससे घास काटते हैं। तो बच्चा इस बीमारी, जिस बच्चे के अंदर ये बीमारी होगी उस बच्चे की आरबीसी का जो शेप है ना, वो शेप ही चेंज हो जाता है। आरबीसी का जो आकृति होती है ना, आकार जो होता है वो चेंज हो जाता है, और चेंज होकर किसके जैसा, सिकिल जैसा, हसिए के जैसा हो जाता है। हाफ मून भी बोलते हैं इसे, आधे चांद के जैसा हो गया। आप खुद देखो ना, ऐसा लग रहा है आधा चांद है। तो इस बीमारी को कहा जाता है सिकल सेल अनीमिया। तो आपसे पूछेगा उस बीमारी का नाम बताओ जिस बीमारी में आरबीसी का आकार बदल जाता है, सिकल सेल अनीमिया कैसा हो जाता है, आधे चांद के जैसा या सिकल शेप में हो जाता है। और ऐसे बच्चों की आरबीसी ढंग से नहीं बन पाती है प्रॉपर, और ऐसे बच्चों में जनरली किसकी कमी रहती है, खून की कमी रहती है, और इनमें खून की कमी बचपन से ही रहती है, और जब तक मरेंगे नहीं तब तक उनमें खून की कमी रहती है। ऐसे बच्चों को हर महीने में एक से दो यूनिट खून चढ़ाना पड़ता है बाहर से। ऐसे बच्चों को एक से दो महीने में खून बाहर से चढ़ाना पड़ता है। शायद आपने कभी सुना हो कि फलाना के बच्चे के अंदर बचपन से खून की कमी है, उसमें कुछ बीमारी है, तो उनमें से एक बीमारी ये भी हो सकती है। तो मैं ये कहना चाह रही हूँ, एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आएंगे तो जरा ध्यान से सुन लीजिए। बेटा तिल अलग होता है, तिल अलग होता है, रेड मोल अलग होता है, तिल अलग होता है, ठीक है। अगर पूछे अरिथ्रोसाइटोपिनिया क्या है, वो स्टेज जहां पे आरबीसी में कमी हो जाती है, आरबीसी ज्यादा होना, पॉलीसाइथेमिया, आरबीसी का आकार ही चेंज हो जाएगा, आधे चांद के जैसा हो जाएगा, सिकिल जैसा हो जाएगा, तो सिकिल सेल अनेमिया जो कि एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, जो कि एक हेरिडिटरी डिजीज है, जो कि एक आनुवंशिक रोग है, जो आगे से आगे चलता है, जो आगे से आगे चलता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में। तो ये सारी बातें आरबीसी के बारे में थी। आरबीसी क्या होती है, कहां बनती है, कहां मरती है, आरबीसी का क्या काम होता है, आरबीसी कम होना, किसकी आरबीसी बड़ी है, किसकी आरबीसी छोटी है, etcetera etcetera. That's all about RBC. तो हमने प्लाज्मा पढ़ लिया, हमने आरबीसी पढ़ लिया, अब लिखेंगे ब्लड की अगली सेल, और ब्लड की अगली सेल का नाम है व्हाइट ब्लड सेल्स या white blood corpuscles. White blood cells Hindi में लिखोगे सफेद रक्त कोशिका, सफेद रक्त कोशिका या सफेद रक्त कोशिका की जगह सफेद रुधिर कोशिका भी लिख सकते हो। डब्ल्यूबीसी, जैसे आरबीसी था वैसे ही डब्ल्यूबीसी है। अनीमिया बहुत सारे टाइप का होता है, आगे पढ़ाएंगे हम आपको विटामिन वाले चैप्टर में, फिलहाल छोड़ देना है सतीश जी, सतीश बाबा, बाबा अभी छोड़ देना है, ठीक है, आगे पढ़ाएंगे। जेपी हिंदी में एरर दिख रहा है, कैसा एरर दिख रहा है बच्चा? अच्छा पीडीएफ हिंदी में एरर दिख रहा है, कैसा error? Okay, white blood cells, जैसे जैसे आरबीसी पढ़ा वैसे वैसे डब्ल्यूबीसी पढ़ना है, सेम वैसे ही पढ़ना है। सबसे पहला, जैसे आरबीसी को हमने किस नाम से पुकारा था? आरबीसी को हमने किस नाम से? अरिथ्रोसाइट से। ऐसे ही बच्चा इसका दूसरा नाम क्या होता है? तो डब्ल्यूबीसी को कहा जाता है ल्यूकोसाइट्स। डब्ल्यूबीसी को कहा जाता है ल्यूकोसाइट्स, सेम नाम हिंदी में है। डब्ल्यूबीसी को हम डब्ल्यूबीसी बोलते हैं, लेकिन रिपोर्ट्स वगैरह में जब लिखा हुआ आता है तो ल्यूकोसाइट्स नाम से लिखा हुआ आता है। बात कंप्लीट हो गई है। चलो डब्ल्यूबीसी, अगली बात है कहां बनती है? जहां खून बनता है वहीं तो डब्ल्यूबीसी बनेगा। अब मुझे बताओ कि खून कहां बनता है, तो डब्ल्यूबीसी भी तो वहीं बनेंगी। खून बनता है मैम हमारे बोन मैरो में। खून कहां बनता है? बोन मैरो में बनता है। इसका मतलब अस्थि मज्जा में बनता है। जो लंबी लंबी हड्डियां होती हैं उसके बीच में जो खाली जगह पड़ी होती है वहां पे खून बनता है, फॉर्मेशन होता है वहां पे ब्लड का। बात करते हैं डब्ल्यूबीसी का लाइफ स्पैन कितने दिनों का होता है, कितने दिन जिंदा रहती हैं ये। जैसे आरबीसी का कितना था, 120 दिन का था, लेकिन इनका तो बहुत कम होता है, सिर्फ 2 से 4 दिन, 2 से 4 दिन तक सरवाइव करती हैं ये। उसके बाद क्या हो जाता है? उसके बाद इनकी डेथ हो जाती है, इनकी मृत्यु हो जाती है। और डेथ सिर्फ और सिर्फ ब्लड में होती है, अलग नहीं जाती है ये कहीं मरने के लिए, ये खून में ही मर जाती है बच्चा, अलग से कहीं नहीं जाती। जैसे आरबीसी अलग से गई थी, कहाँ गई थी आरबीसी? लीवर एंड स्प्लीन में गई थी, लीवर और स्प्लीन में गई थी। अच्छा ओके, कोई बात नहीं भुवन, ठीक है, लेकिन ये खून में ही मर जाती है। अब जहां मरी वहीं तो वापस रीजनरेट होंगी, तो ये बताओ इनका रीजनरेशन कहाँ होना चाहिए, ये कहां पर बननी चाहिए? इनका रीजनरेशन होना चाहिए मैम खून में ही। ये खून में ही वापस बन जाती है बच्चा, खून में ही मरती है और खून में ही वापस बन जाती है। इनमें न्यूक्लियस होता है, बिल्कुल होता है। डब्ल्यूबीसी के अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है, न्यूक्लियस इज प्रेजेंट। डब्ल्यूबीसी जो होती है ना, उसके अंदर प्रॉपर एक मैच्योर न्यूक्लियस होता है, इनमें केंद्रक पाया जाता है। लेकिन मैंने पढ़ाया था आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता, इनमें केंद्रक पाया जाता है। अब आपसे पूछ ले मैम संख्या में कितनी होती है, इनकी क्वांटिटी कितनी होती है, तो याद करो लास्ट क्लास मैंने कहा था डब्ल्यूबीसी भले ही कम है लेकिन साइज में सबसे बड़ी होती हैं, तो इनकी संख्या होती है 8000 से 10,000 पर 100 एम एल एच बी, 8 से 10,000 100 एम एल ऑफ एच बी, ठीक है, मतलब 100 एम एल ब्लड के अंदर 8 से 10,000 डब्ल्यूबीसी होनी चाहिए। डब्ल्यूबीसी सिर्फ हजारों में होती है बच्चा, जबकि आरबीसी किसमें थी? मिलियंस में थी। इसीलिए तो जब आप आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का रेशियो निकालोगे ना, इनकी क्वांटिटी का, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का रेशियो निकलेगा 600 अनुपात एक। क्यों? क्योंकि आरबीसी तो इतनी सारी मिलियंस में थी, ये बेचारी सिर्फ हजारों में है, 8 से 10 हजार होनी चाहिए। इनमें न्यूक्लियस बिल्कुल होता है। शेप पूछ रहा है मुझसे एक बच्चा कि मैम इनकी आकृति कैसी होती है। डब्ल्यूबीसी का जो शेप होता है ना वो कोई फिक्स नहीं होता है, इनका आकार, इनकी आकृति नॉट फिक्स्ड, इर्रेगुलर होती है। ये इर्रेगुलर का मतलब क्या है? कभी ऐसी रहती है, कभी ऐसी रहती है, कभी ऐसे रहती है। डब्ल्यूबीसी कैसे भी रह सकती है, इर्रेगुलर होती है ये। इर्रेगुलर का मतलब होता है अनिश्चित आकार, नॉट फिक्स शेप, कैसे भी रह सकती हैं। जैसे आपने सुना होगा कि अमीबा, अमोइबा एक बैक्टीरिया होता है जिसके अंदर सिर्फ एक ही सेल होती है। अमीबा एक कोशिकीय जीव होता है जिसके अंदर एक ही सेल होती है, सिंगल सेलुलर होता है। तो अमीबा कभी ऐसे रहता है, कभी ऐसे रहता है, कभी ऐसे रहता है अमीबा। ठीक वैसे ही जैसे अमीबा का कोई फिक्स आकार और आकृति नहीं होता, ठीक वैसे ही हमारी बॉडी में जो डब्ल्यूबीसी है, डब्ल्यूबीसी है उसका भी आकार और आकृति फिक्स नहीं होता है। कभी डब्ल्यूबीसी ऐसे रहेंगी, कभी ऐसे रहेंगी, कभी ऐसे रहेंगी, कैसे ही रह सकती हैं डब्ल्यूबीसी। तो कुछ बुक्स वाले पता है क्या लिखते हैं कि डब्ल्यूबीसी का आकार अमीबा के आकार के जैसा होता है। इसका मतलब क्या कहने का? इसका मतलब है कि जैसे अमीबा का आकार फिक्स नहीं होता, वैसे डब्ल्यूबीसी का आकार भी फिक्स नहीं होता है। इस बात को आप समझने की कोशिश करो कि डब्ल्यूबीसी का आकार कोई फिक्स आकार नहीं है। ठीक है, समझ गए? कहां बनी, कहां मरी, रीजनरेट हुई है, कहां पर ब्लड में ही न्यूक्लियस होता है। आकार चाहे कैसा ही हो लेकिन ऐसे न्यूक्लियस देखने को मिलेगा आपको डब्ल्यूबीसी के अंदर ऐसे।
ऐसे डब्ल्यूबीसी के अंदर न्यूक्लियस देखने को मिलेगा। तो आपसे पूछेगा वो कौन सी ब्लड सेल्स है जिनका आकार फिक्स नहीं होता, वो कौन सी ब्लड सेल्स है? वो डब्ल्यूबीसी हैं। वो कौन सी? डब्ल्यूबीसी है। अब बात ये आती है मैम डब्ल्यूबीसी का फंक्शन क्या होता है? मैंने कहा था काम से डब्ल्यूबीसी का काम होता है इम्यूनिटी प्रोवाइड करना, इम्यूनिटी देना। इम्यूनिटी का मतलब क्या होता है? रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करना। डब्ल्यूबीसी का काम होता है किसको मारना? इंफेक्शन को मारना, संक्रमण को मारना। जब कभी भी हमारे शरीर में बाहर से कोई बैक्टीरिया आ जाए, बैक्टीरिया का मतलब होता है जीवाणु, कोई वायरस आ जाए, विषाणु, कोई प्रोटोजोआ आ जाए, कोई जर्म्स आ जाए, कीटाणु आ जाए, इन सबको मार गिराने का काम किसका होता है? डब्ल्यूबीसी का। इंफेक्शन से लड़ाई करना और उसे मार के गिराना। एक बात बताओ, अगर मेरे बॉडी में कोई बैक्टीरिया आ गया, बैक्टीरिया क्या है? इंफेक्शन है, वो मुझे बीमारी करने आया है, तो अगर मेरा डब्ल्यूबीसी इस बैक्टीरिया को नहीं मारेगा तो ये बैक्टीरिया मुझे बीमारी कर देगा ना, मुझे बीमारी हो जाएगी। तो अगर मेरे बॉडी में डब्ल्यूबीसी है तो क्या होगा बच्चा? डब्ल्यूबीसी इस बैक्टीरिया, इस वायरस को मार के गिरा देगा और मैं बच जाऊंगी इस बीमारी से। तो बीमारियों से बचाने का काम करता है डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता देता है, इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, रोगों से बचाने का काम करता है, रोगाणुओं को, रोगाणु मतलब जो बीमारी को जन्म देते हैं, इन्फेक्शंस को मारने का काम करता है। ये इन्फेक्शन से लड़ाई करता है और उसको मार गिराता है। तो आपसे कोई पूछ ले हमारे बॉडी के अंदर ब्लड सेल्स कौन सी हैं जो डिफेंस मैकेनिज्म बनाती हैं? डिफेंस का मतलब है जो इन्फेक्शन से लड़ाई करती हैं, जो इन्फेक्शन से फाइट करती हैं, फाइटर सेल्स कौन सी हैं? तो आप क्या बताओगे? डब्ल्यूबीसी हैं। हमारे बॉडी में कौन सी ब्लड सेल्स हैं जो इम्यून सिस्टम में से संपर्क रखती हैं? कौन सी? डब्ल्यूबीसी। इम्यूनिटी देने का काम कौन सी करती है? डब्ल्यूबीसी। इसीलिए डब्ल्यूबीसी के बहुत सारे नाम हैं। डब्ल्यूबीसी को फाइटर सेल कहा जाता है। फाइटर जेट होते हैं ना जैसे जो लड़ाई के समय निकालते हैं एयरफोर्स वाले, वैसे ही फाइटर सेल्स लड़ाई करने वाली कोशिकाएं कहा जाता है। इनको इम्यून सेल्स का हिस्सा माना गया है। इम्यून सेल्स का मतलब है प्रतिरोधी कोशिकाएं, रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता देती हैं। इनको सोल्जर सेल कहा गया है। आपको पता है इनको क्या कहा गया है? सोल्जर सेल्स। सोल्जर सेल का मतलब है सैनिक कोशिकाएं। जैसे हमारे सैनिक भाई हैं, वो क्या करते हैं? वो सीमा पे रहते हैं और आतंकवादियों को मार के गिराने का काम करते हैं। वैसे ये हमारे बॉडी की सैनिक कोशिकाएं हैं।
इनको हमारे बॉडी का बॉडीगार्ड कहा जाता है। जैसे मोदी जी के बॉडीगार्ड है तो वो चारों तरफ मोदी जी के आसपास रहते हैं ताकि मोदी जी पे कोई अटैक ना कर दे। वैसे हमारे बॉडी में कोई इंफेक्शन अटैक ना कर दे तो उस इंफेक्शन का ध्यान, उस इंफेक्शन से बचाने का काम कौन बॉडीगार्ड करेगा? ये फाइटर सेल्स करेंगी। कौन सी फाइटर सेल्स? आप क्या बताओगे? डब्ल्यूबीसी। अगर आपके बॉडी में डब्ल्यूबीसी की कमी हो गई, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई बीमारी का इंफेक्शन हो सकता है। आपके बॉडी में कोई इंफेक्शन आ सकता है बाहर से और वो आपको बीमारी कर सकता है। समझ में आ रही है बात? तो डब्ल्यूबीसी कैसी सेल्स है? आरबीसी ने क्या करा? आरबीसी का एक अलग काम था। आरबीसी ने क्या किया? Transportation of gases, oxygen and CO2 को ट्रांसपोर्ट करा। डब्ल्यूबीसी क्या कर रही है? फाइट कर रही है। किससे फाइट कर रही है? इंफेक्शन से। इंफेक्शन क्या है? बाहर से आने वाला कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस, कुछ भी हो सकता है इंफेक्शन। तो इंफेक्शन इंफेक्शन होता है, कुछ भी इंफेक्शन हो सकता है। पॉइंट क्लियर है मेरा? तो इम्यून सेल्स का हिस्सा किस ब्लड सेल को मानते हैं? डब्ल्यूबीसी। फाइटर सेल किसको कहते हैं? डब्ल्यूबीसी। बॉडीगार्ड सोल्जर सेल किसको नाम देते हैं? डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स को नाम देते हैं। बताओ जरा, यहां तक की क्लास में किसी को प्रॉब्लम है या नहीं है? नहीं है तो आगे चलूं? समझ में आ रही है चीजें? हाँ, केमिस्ट्री की क्लास होगी सात बजे, बिल्कुल होगी। हाँ जी, कोई प्रॉब्लम है? किसी को प्रॉब्लम है तुरंत पूछ लेना, बाद में मत पूछना। किसी भी टाइप का कोई डाउट, छोटा मोटा बड़ा डाउट आने चाहिए। डाउट आ रहे हैं मतलब पढ़ाई कर रहे हो आप। ओके, प्रीति को डाउट नहीं है, सौरभ को डाउट नहीं है, धीरज पटेल को डाउट नहीं है, भू भुवन को डाउट नहीं है, सतीश बाबा को कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है भाई, चले फिर आगे। अब मुझे एक बात बताओ, इन्फेक्शन तो बहुत सारे टाइप के होते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, बीमारियां तो बहुत सारे टाइप की होती हैं। तो बीमारियों से बचने के लिए जो आपकी डब्ल्यूबीसी होती है, इनके भी टाइप्स होते हैं। तो जरा लिखो टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी के क्या क्या टाइप्स हैं, डब्ल्यूबीसी के प्रकार कौन कौन से हैं, कितने टाइप की डब्ल्यूबीसी होती है, कितने टाइप की डब्ल्यूबीसी होती है, और टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी हम कल की क्लास।